Good morning everyone, good morning सभी को प्रणाम। Very good morning. Dimple, are you there? अभी नहीं आई है। ओके, चलिए फटाफट फटाफट से ज्वाइन कर लो, फटाफट से ज्वाइन कर लो। सभी लोग स्टार्ट करते हैं। क्या हाल चाल है? सुबह सुबह इतनी पढ़ाई कर रहे तुम लोग, हैं? क्या बात है, कैसे काम चलेगा इतना पढ़ाई करोगे सुबह सुबह, बताओ। ओके, तो चलिए आ जाइए। हाँ चलिए, बहुत बढ़िया, स्टार्ट करते हैं दोस्तों। ओके, क्या आज शुरू करना है एवरीवन? ऑडिट वाला कॉन्सेप्ट, यस नो? अपॉइंटमेंट की बात कर रहे थे हम, हाँ या ना? चलिए बहुत बढ़िया, शुरू करते हैं हमारा कॉन्सेप्ट आज से। ओके, कहाँ पे थे अपन? चलिए आ जाते हैं। हम्म, ओके, तो सबसे पहले हमने क्या क्या कवर किया था बेटा, जल्दी जल्दी बता दें फटाफट से। ADT one, AD two, ADT three, ADT four. ADT one किसके लिए था? अपॉइंटमेंट के लिए था। एडी टू किसके लिए था बेटा? Yes come on, removal of auditor, बराबर है क्या? यस और नो? ओके, देन इसके बाद एडीटी थ्री किसके लिए था बेटा? रेजिग्नेशन के लिए। एंड एडीटी फोर किसके लिए था बेटा? फ्रॉड वगैरह के लिए। बोलो हाँ या ना? बहुत बढ़िया। ओके, नाउ नेक्स्ट पॉइंट आता है हमारे पास बेटा, क्या क्या कवर करना था अपॉइंटमेंट के लिए? सबसे पहला क्या क्या जरूरी था बेटा? Qualification and disqualification of the auditor, yes और नो? दूसरा पावर्स एंड ड्यूटीज क्या क्या देना है, एंड प्रोहिबिटेड सर्विसेज क्या क्या उसे कवर नहीं करना है, ये भी कवर किया था, हाँ या ना? यस। इसके बाद अपॉइंटमेंट ऑफ auditor की बात की थी, यस और no? Appointment of auditor कब तक कर सकते हो बेटा, जल्दी बोलो फटाफट से, max to max, come on, पांच साल के लिए, यस और नो? क्या उसके बाद भी कर सकते हैं? हाँ, उसके बाद भी कर सकते हैं, बराबर है क्या? यस। casual vacancy कौन फिलअप करता है बेटा, जल्दी बोलो फटाफट से? बोर्ड ऑफ डायरेक्टर। बत, बताया था कि नहीं बताया था बेटा, बोलो हाँ या ना? यस। तो चलिए आ जाए, इतना इतना हमने कवर कर लिया था, यस। अभी आ जाते हैं हम इसके आगे की बात करेंगे बेटा। ओके, सो चलिए, यस नाउ बेटा यहाँ पे अगर आप चार्ट देखेंगे, ठीक है, तो बेसिकली क्वालिफिकेशन हो गया था हमारा, राइट्स एंड ड्यूटीज कवर कर लिया था, प्रोहिबिटेड सर्विसेज कवर कर लिया था, बराबर है। अगर हम अपॉइंटमेंट देखते हैं बेटा, अपॉइंटमेंट ऑफ auditor जो है, राइट, ये तो हमने कवर कर लिया था कि भाई मेंबर्स करता है। कौन करता है अपॉइंटमेंट, कौन करता है बेटा? मेंबर्स करते हैं, यस और नो? यस। कितने साल के लिए करेंगे बेटा, जल्दी बोलो फटाफट से? फाइव ईयर्स के लिए करेंगे। कितने साल के लिए करेंगे? फाइव ईयर्स के लिए करेंगे। कौन बोल रहा है बेटा? 139 सबसेक्शन 1 बोल रहा है, यस और नो? यस। अच्छा, अब कहानी शुरू होती है बेटा, इतने भी तरीके के auditor हैं जिनको हम अपॉइंट कर सकते हैं, that is auditor by rotation, yes और no, subsequent auditor, first auditor, casual vacancy and audit auditor appointed by what? Audit committee. ये ये जो पूरा कॉन्सेप्ट है that is called as what? Come on, yes, appointment of auditor के केस में है, यस और नो? यस। ओके, देन इसके बाद अगर मेरी बात आप ध्यान से समझेंगे।
अपॉइंटमेंट ऑफ auditor, ये हमने कॉन्सेप्ट क्लियर किया था, इसको आगे चलते हैं थोड़ा सा, ये भी कवर कर लिया था। रूल 3 हो गया था ना, यस और रूल 4, रूल 5, यस, यहाँ से आते हैं। अब मेरी बात अगर समझना बेटा, सबसे पहले अगर इसने क्या बोला है, 139(1 क्या बोलता है, 139(1 बोलता है कि auditor को कौन अपॉइंट करेगा बेटा, जल्दी बोलो फटाफट से, मेंबर्स। और मेंबर्स अगर auditor को अपॉइंट कर रहा है बेटा, वो कहाँ पे अपॉइंट कर रहा है बोलो जरा फटाफट से, एजीएम में, बोलो हाँ या ना। और एजीएम के लिए जो डेट दी गई है वो क्या दी गई है बेटा, फर्स्ट एजीएम अगर है, यस और नो, फर्स्ट एजीएम है तो 31 दिसंबर है, बराबर। और अगर subsequent एजीएम हो रहे हैं, subsequent एजीएम अगर हो रहा है तो वो फिर थर्टीएथ सितंबर था, यही डेट थी, बोलो हाँ या ना। मतलब अगर मैं ये बोलता हूँ, अच्छा कम, अ, अच्छा ये तो एजीएम की बात हो गई, बराबर है क्या, हाँ या ना। अच्छा ये कौन से ईयर पे होगा बेटा, फॉलोइंग ईयर पे, यस और no, following year of incorporation, yes और नो। जिस साल इनकॉर्पोरेशन हुआ है उस साल एजीएम नहीं होगा बेटा, अगले साल पे, यस और नो। अगले साल मतलब after the end of the financial year in which the company is incorporated, right, उस फॉलोइंग ईयर पे जो है एजीएम होएगा, बराबर है या नहीं है, हाँ या ना। सेम यहाँ पे भी, क्लियर एवरीवन, बराबर है। तो मान लो कंपनी इनकॉर्पोरेट हुई बेटा फर्स्ट मई 2022 को, कब हुई बेटा कंपनी इनकॉर्पोरेट, कब हुई जल्दी बोलो फटाफट से। कंपनी इनकॉर्पोरेट हुई फर्स्ट मई 2022, बराबर है क्या, यस। अब मान लो मुझे एजीएम कब होगा बेटा, एजीएम मान लो यहाँ पे होता है, यस और नो। एजीएम मान लो, अ, फर्स्ट एजीएम होगा, बोला हाँ या ना, क्योंकि कंपनी इनकॉर्पोरेट हो रही है तो फर्स्ट एजीएम होगा। फर्स्ट एजीएम कब होगा बेटा, जल्दी बताओ फटाफट से। थर्टी फर्स्ट ट्वेंटी थ्री पे होगा, 22 पे नहीं होगा, बराबर है ना। मैंने बोला ना जिस ईयर पे, अ, कंपनी इनकॉर्पोरेट हुई है उस ईयर पे जो है एजीएम कंडक्ट करने की जरूरत नहीं है, यस और नो। तो पहला एजीएम कब होना चाहिए बेटा, ड्यू डेट क्या होनी चाहिए, this is the due date, yes और नो। कम, अ, एजीएम कब हो सकता है बेटा, फर्स्ट अप्रैल 23 से लेके थर्टी फर्स्ट दिसंबर 23 कभी भी हो सकता है, यस और नो, बराबर है, बिल्कुल। पर 139(1 बोलता क्या है बेटा, 139 बोल, बो-, बोलता है कि मेंबर्स जो है यहाँ पे जब तक एजीएम नहीं होगा तब तक मेंबर अपॉइंट कर सकता है क्या, नहीं कर सकता। तो मेंबर जो है auditor को अपॉइंट कहाँ पे करेगा बेटा, एजीएम में। कितने साल के लिए बेटा, 5 साल के लिए। यही मतलब बोल रहे हैं, बोलो हाँ या ना, यस। क्वेश्चन मेरा समझ में आ गया होगा। क्वेश्चन मेरा क्या है बेटा, क्वेश्चन है कि यहाँ से लेके यहाँ तक ट्रांजैक्शन हुए होंगे कि नहीं हुए होंगे, बोलो जरा फटाफट से। अगर फर्स्ट में 22 से लेके बराबर है थर्टी फर्स्ट दिसंबर 2023 और ये रहा आपका थर्टी फर्स्ट सॉरी 31 मार्च 23, यस और नो? ये हमारा क्या हो गया बेटा, फाइनेंशियल ईयर माना जाएगा कि नहीं माना जाएगा? फाइनेंशियल ईयर 22-23, बोलो हाँ या ना। तो फाइनेंशियल ईयर 22-23 पे कुछ ट्रांजैक्शंस हुए होंगे तो इसका profit and loss account and balance sheet बनेगा कि नहीं बनेगा? बनेगा। यस और नो? यस। तो अब यहाँ पे भी कंप्लायंस की जरूरत पड़ेगी कि नहीं पड़ेगी, ये बताओ। कंप्लायंस की जरूरत 22-23 पे होगी कि नहीं होगी? बोलो जरा फटाफट से, यस और नो, होगी या नहीं होगी? होगी। तो बात ये आती, अच्छा casual vacancy अगर मान लो ये मर वर जाता है तो फिर कौन अपॉइंट करता है? बोर्ड ऑफ डायरेक्टर अपॉइंट करता है, बराबर है क्या? क्वेश्चन मेरा ये है बेटा कि इस पीरियड से लेके इस पीरियड तक, यस और नो, क्या auditor होना चाहिए या नहीं होना चाहिए? बोलो जरा फटाफट, क्योंकि समझ में आ रहा है क्या? ये बोल रहा है साहब फर्स्ट एजीएम के केस में जो है auditor यहाँ पे आएगा, जब मेंबर आएगा तो मेंबर auditor अपॉइंट करेगा। मैंने कहा ओके, मैंने कहा what about this period that is from first May 22 से लेके 31 मार्च 23 तक, इसका क्या करें अपन? बोलो हाँ या ना, यस और नो। यहां से ये कितना हो गया बेटा, 9 मंथ्स, बराबर है। तो इन पीरियड का भी क्या करूं मैं, auditor यहाँ पे भी चाहिए होगा कि नहीं चाहिए होगा? बोलो जरा फटाफट से, चाहिए होगा या नहीं चाहिए होगा? यस और नो। तो ये 22-23 हो गया और ये फाइनेंशियल ईयर 23-24 है 9 मंथ्स के लिए। तो यहाँ पे auditor की जरूरत पड़ रही है कि नहीं पड़ रही है बेटा? बोलो जरा फटाफट से, एवरीवन। पड़ रही है। पर क्या यहाँ पे auditor अपॉइंट हो सकता है क्या मेंबर के द्वारा? क्योंकि 139(1 बोलता है कि साहब एजीएम में ही होना है, तो एजीएम तो अभी हुआ नहीं है बेटा, तो क्या करें हम? बोलो हाँ कि ना। पिक्चर क्लियर है या नहीं क्लियर है एवरीवन? यस। तो अब ये बोलते हैं साहब इस केस में मैं क्या करूं? तो बोलते हैं साहब आप इस केस में कहां पे चले जाओ, सेक्शन 139 सबसेक्शन 7 पे चले जाओ। कहां पे चले जाओ बोल रहा है ये? 139 सबसेक्शन कहां पे जाने के लिए बोल रहा है बेटा? 7 पे जाने के लिए बोल रहा है। चलो एक बार आके देख ले क्या 139 सबसेक्शन 7। यस, चलिए आइए फटाफट से। यस, ये रहा अपॉइंटमेंट ऑफ, क्या लिखा है बेटा यहाँ पे? अपॉइंटमेंट ऑफ, कम ऑन, क्या लिखा है बेटा? फर्स्ट auditor. क्या लिखा है यहाँ पे? कुछ फर्स्ट auditor मतलब समझ में आया क्या? ये बोल रहा है साहब notwithstanding anything contained in subsection 1, भूल जाओ सबसेक्शन 1 में, सबसेक्शन 1 समझ में आया क्या कि हाँ वो बोल रहा है साहब मेंबर अपॉइंट करेगा एजीएम में 5 साल के लिए, यही बोल रहा है। सबसेक्शन 1 क्या बोल रहा है कि मेंबर अपॉइंट करेगा auditor को कितने साल के लिए बेटा?
कहां पे? एजीएम में, बराबर है 5 साल के लिए। यही बोल रहा है, बोलो हाँ या ना। बोलता है इसको भूल जाओ, बोलता है इसको भूल जाओ, भूल जाओ, मेंबर अपॉइंट करेगा भूल जाओ। ये बोलता है the first auditor of a company other than a government company. मैं एज्यूम कर रहा हूं कि मेरी कंपनी कौन सी है, अदर देन गवर्नमेंट कंपनी। बोलता है shall be appointed by, come on क्या लिखा है बेटा, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर। क्या लिखा है, board of director within come on 30 days from the come on क्या लिखा है बेटा, जल्दी बोलो फटाफट से, date of registration of the company. Yes और नो? यस। क्या मतलब हुआ बेटा यहाँ पे, आप जल्दी बताओ फटाफट से, यहाँ पे क्या मतलब हुआ कि जैसे ही कंपनी इनकॉर्पोरेट हुई, बोलो हाँ या ना, जैसे ही कंपनी क्या हुई बेटा, इनकॉर्पोरेट हुई, तो यहाँ पे कंपनी इनकॉर्पोरेट हुई या नहीं हुई? Yes, this is the point. तो बोलता है साहब अब जैसे ही कंपनी इनकॉर्पोरेट हुई, बताओ क्या बोलता है साहब, मिनिमम कितने मेंबर होने चाहिए? अगर पब्लिक कंपनी है तो 7 मेंबर होने चाहिए, बोलो हाँ या ना? यस। डायरेक्टर भी होना चाहिए, 2 डायरेक्टर कम से कम होना चाहिए, बोलो हाँ या ना? यस। अगर पब्लिक कंपनी है तो कितने डायरेक्टर, मिनिमम 2 डायरेक्टर तो चाहिए ही चाहिए, बोलो हाँ कि ना? Sorry, I am so sorry, I am so sorry, 3 directors public company में होते हैं, बराबर है क्या? और 7 मेंबर्स हो गए। प्राइवेट कंपनी में कितना है बेटा, 2 members and 2 directors, right? Yes yes, 2 members and 2 directors. Public company के केस में कितने हैं, 7 मेंबर्स और 3 डायरेक्टर तो होने चाहिए या नहीं होने चाहिए? बोले होने चाहिए साहब। अच्छा, मेंबर को पावर कहां पे मिला हुआ है बेटा, एजीएम में, बोलो हाँ या ना? बट बोर्ड ऑफ डायरेक्टर को पावर कहां पे मिला है बेटा, बोर्ड मीटिंग में, बराबर है क्या? तो इसने बोला जैसे ही आपकी कंपनी क्या हुई बेटा, जल्दी बोलो फटाफट से, इनकॉर्पोरेट हुई, क्या हुई, इनकॉर्पोरेट, ठीक 30 दिन के अंदर अंदर आप क्या करो बेटा, बोर्ड मीटिंग करो, वहां पे auditor को क्या करो बेटा, और ये auditor कौन सा होगा बेटा, फर्स्ट auditor. क्या बोला मैंने, फर्स्ट auditor को आप क्या करो, अपॉइंट करो, कहां पे बेटा, बोर्ड मीटिंग में, और बोर्ड रेजोल्यूशन पास करो। बोलो हाँ या ना? पिक्चर क्लियर है? और इसका एडीटी वन फॉर्म भरा जाएगा कि नहीं भरा जाएगा? यस। तो जब फर्स्ट auditor अपॉइंट करना है तो इसके सिस्टम का पूरा का पूरा सिस्टम क्या था बेटा, 139(1 में क्या बोला था कि फर्स्ट auditor आपको अपॉइंट करना ही पड़ेगा कि नहीं करना पड़ेगा, बोलो जरा फटाफट से, यस और नो? यस। और इसका एडीटी वन जो है, जल्दी बोलो फटाफट से, आरओसी को देना पड़ेगा कि नहीं देना पड़ेगा? देना पड़ेगा। कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ या नहीं हुआ, हाँ या ना? तो ये 30 दिन के अंदर अंदर क्या हो जाना चाहिए बेटा, जल्दी बोलो फटाफट से, फर्स्ट auditor जो है अपॉइंट हो जाना चाहिए। I hope I am clear everyone. Yes. और ये ऑडिट, ये auditor का जो टेन्योर ऑफ ऑफिस है, यस नो, टर्म ऑफ होल्डिंग है, राइट, वो कितना होना चाहिए बेटा?
कम से कम, कम से कम फर्स्ट एजीएम तक होना चाहिए। बोलो हाँ या ना? क्योंकि एजीएम जब होगा तो वहां पे मेंबर के पास पावर है, वो auditor अपॉइंट कर लेगा आगे के पांच साल के लिए। बोलो हाँ या ना? तो गाड़ी डिस्टर्ब कहां तक हो रही थी बेटा? फर्स्ट एजीएम तक। बोलो हाँ या ना? पिक्चर क्लियर है? कहां से बेटा? इनकॉर्पोरेशन डेट से। तो यहाँ पे 139(1 को बोला कि आप भूल जाओ, 139(7 आप अप्लाई करो और यहाँ पे क्या करो बेटा, फर्स्ट auditor आप अपॉइंट करो। क्या बोल रहा है ये? फर्स्ट auditor अपॉइंट करो और such auditor shall hold office till the conclusion of, come on, क्या लिखा है बेटा? फर्स्ट एजीएम। मतलब फर्स्ट auditor को मैं क्या बोल सकता हूँ, कितनी बार अपॉइंट किया जा सकता है? Once in a life time. बोलो हाँ या ना? Once in a life time, मतलब ये फर्स्ट auditor नाम इसीलिए दिया गया है, मतलब ये इतिहास रच देगा कंपनी के अंदर, इसका नाम कभी भी भुलाया नहीं जाएगा। यस और नो? यस, क्योंकि ये auditor कौन सा auditor बेटा? फर्स्ट auditor है। कौन सा auditor है? फर्स्ट auditor है। I hope I am clear और नॉट क्लियर? बोलिए जरा फटाफट से, यस और नो एवरीवन। अच्छा, अब मेरे को एक बात बताओ, क्या रिटन कंसेंट आना चाहिए या नहीं आना चाहिए? मैंने कहा आप auditor अपॉइंट कर रहे हो, बोलो जरा फटाफट, आना चाहिए या नहीं आना चाहिए? पेंटालून आना चाहिए कि नहीं आना चाहिए? सर्टिफिकेशन कि भैया आपने सब कुछ बराबर किया है, आप अनक्वालिफाइड डिस्क्वालिफाइड नहीं हो, क्या आना चाहिए एवरीवन? पेंटालून सर्टिफिकेट आना चाहिए? यस। तो कहने का मतलब क्या बोल रहा है, भले ही आप 139(1 भूल जाओ, कोई दिक्कत नहीं है, बट जैसे ही बोर्ड ऑफ डायरेक्टर क्या करेगा बेटा, auditor को अपॉइंट करना है, तो सबसे पहले बोर्ड ऑफ डायरेक्टर क्या करेगा, रिकमेंड करेगा। क्या करेगा? रिकमेंड करेगा। किसको? मेंबर को? नहीं, कुछ नहीं। अरे क्यों करना है रिकमेंड मेंबर को? समझ में? मेंबर को रिकमेंड कब करते हैं बेटा? जब मेंबर को अपॉइंट करना होता है। कॉन्सेप्ट समझ में आ जाए अगर, यस नो, तो यहाँ पे कोई भी रिकमेंडेशन की जरूरत नहीं है। अच्छा, क्या auditor का रिटन कंसेंट चाहिए होगा? हाँ, auditor का रिटन कंसेंट चाहिए होगा। बोलो चाहिए होगा या नहीं चाहिए होगा? चाहिए होगा। पिक्चर क्लियर है या नहीं क्लियर है एवरीवन? अच्छा, ओके। अच्छा एक बात बताओ मेरे को, एक बात बताओ, रिटन कंसेंट कहाँ पे लिखा गया बेटा? सब सेक्शन 1 में लिखा गया था। बोलो हाँ कि ना? रिटन। अच्छा ये बताओ, फर्स्ट auditor हम बुला बना किसको रहे होंगे बेटा? फर्स्ट auditor हम बना किसको रहे होंगे? जल्दी बोलो फटाफट से। फर्स्ट auditor कोई सीए ही बनेगा कि नहीं बनेगा? हाँ या ना? फर्स्ट auditor कोई सीए ही बनेगा या नहीं बनेगा? बोलो जरा फटाफट से। बनेगा? यस। अगर बनेगा तो उसका रिटन कंसेंट चाहिए होगा कि नहीं चाहिए होगा? सोच के देखो।
स्टैट्यूटरी auditor है, फर्स्ट auditor है, उसका रिटन कंसेंट चाहिए होगा कि नहीं चाहिए होगा? हंड्रेड परसेंट चाहिए होगा, यस और नो। एंगेजमेंट लेटर देगा कि नहीं देगा? वो बिल्कुल देगा रिटन कंसेंट। और इसका बताओ जरा फटाफट से, A D T one form और उसी को जाना चाहिए कि नहीं जाना चाहिए? बिल्कुल जाना चाहिए। I hope I am clear. बोलो जरा फटाफट से यस और नो। अच्छा मान लो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर किसी वश तीस तारीख के अंदर अंदर अगर नहीं कर पाया, हो सकता है सिचुएशन? बोलो जरा फटाफट से, हो सकता है कि नहीं हो सकता है? यस। अगर तीस दिन में ये auditor जो है क्या नहीं कर पाया बेटा, जल्दी बोलो फटाफट से, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर auditor को अपॉइंट नहीं कर पाया, देन क्या बोल रहा है, in the case of failure of the board, अगर बोर्ड नहीं कर पाता है appoint such auditor, it shall inform the member. क्या बोला, क्या बोला इसने? It shall inform the member. वो जो सात मेंबर हैं क्या उनको इन्फॉर्म करेगा कि नहीं करेगा, सेवन मेंबर्स को? और एजीएम तो अभी भी नहीं हो सकता बेटा, बोलो हाँ या ना? एजीएम नहीं हो सकता। तो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर क्या बोलेगा? बोर्ड ऑफ डायरेक्टर पास करे, बोर्ड मीटिंग कंडक्ट करवाएगा, बोर्ड मीटिंग से बोर्ड रेजोल्यूशन पास होगा और वहां पे उनको बोलेगा, क्या बोलेगा, क्या बोलेगा, क्या करो, ईजीएम करने के लिए। बोलो हाँ या ना? ईजीएम कर सकते हैं, नहीं कर सकते? हाँ। अब मेरी बात ध्यान समझना बेटा, बोर्ड रेजोल्यूशन किस चीज का पास हुआ बेटा? ईजीएम कंडक्ट करने का। किसका कंडक्ट करने का? Convene EGM. Reason being is that कि board of director fails to appoint, yes और no? Fails to appoint, come on, first auditor, बराबर है क्या? यस और नो? यस। तो अगर वो बोर्ड मीटिंग में फर्स्ट auditor अपॉइंट नहीं कर पाए तो उसी बोर्ड मीटिंग में क्या कर सकते हैं बेटा, जल्दी बोलो फटाफट से, ईजीएम कन्वेन करने का बोर्ड रेजोल्यूशन पास किया जा सकता है। बोलो हाँ या ना? यस। अब ये बताओ, ये बताओ जब ईजीएम, ईजीएम में कौन अपॉइंट करेगा बेटा? मेंबर को, सॉरी auditor को मेंबर, हाँ या ना? यस। तो मेंबर कितने दिन में अपॉइंट करेंगे बेटा, जल्दी बोलो फटाफट से, मेंबर कितने दिन में अपॉइंट कर सकते हैं? क्या बोल रहे हैं बेटा? It shall inform the members of the company who shall within, come on, क्या लिखा है, 90 days at an EGM appoint such auditor. कितने दिन में बेटा, कितने दिन में? Within 90 days from, from, come on, कब? From when board of director informs member. कुछ समझ में आ रहा है या नहीं आ रहा है? हाँ या ना? इसकी अगर आप वर्डिंग पढ़ोगे तो यहाँ पे एज सच नहीं लिखा हुआ है इसके 90 days from the intimation date, but यहाँ पे क्या बोला उसने, पहले वो इन्फॉर्म करेगा मेंबर को, फिर 90 डेज के अंदर अंदर ईजीएम में अपॉइंट करेगा। इसका मतलब क्या हो गया कि ये बोल रहा है कि ईजीएम 90 डेज में हो ही जाना चाहिए। बोलो हाँ या ना? यही बोल रहा है। एट एन एजीएम लिखा है बेटा, एट एन एजीएम मतलब ईजीएम में होगा, ये पक्की बात है। और ये ईजीएम कब होना चाहिए बेटा? विद इन 90 डेज। बोलो हाँ या ना?
कॉन्सेप्ट समझ में आया या नहीं आया? यस और नो? ये देखो क्या बोल रहा है, अगर बोर्ड ऑफ डायरेक्टर अपॉइंट है तो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर सबसे पहले क्या करेगा बेटा, जल्दी बोलो फटाफट से, मेंबर को क्या करेगा? इन्फॉर्म करेगा। नोटिस देगा कि नहीं देगा? बोलो हाँ या ना। नोटिस देगा, नोटिस देगा 101 में, बोलो हाँ या ना। और नोटिस में क्या एक्सप्लेनेशन देगा कि नहीं देगा, एक्सप्लेन करेगा कि नहीं करेगा कि भैया मुझे क्या करना है, हम auditor को अपॉइंट करने में फेल हो गए तो आप जो है auditor को अपॉइंट कर दो। बोलो हाँ या ना, यही नोटिस देगा। बोलो जरा फटाफट से यस और नो। यस। अब मेरी बात ध्यान से समझ में आया, ये नोटिस नॉर्मली कितने दिन में जानी चाहिए? क्लियर 21 डेज, बराबर है क्या? हाँ या ना? अरे जल्दी बोलो यार फटाफट से, 21 डेज, कम ऑन, कितना बेटा? मीटिंग ईजीएम अगर यहाँ पे है तो कितना? मिनिमम 21 डेज होना चाहिए, बोलो हाँ या ना। इसके पहले बराबर है कि नहीं है? यस और नो? यस। तो अब ये क्या बोला है साहब, नोटिस तो ईजीएम की आएगी ना, बोलो हाँ या ना। नोटिस ईजीएम की आएगा, बट इसके और पहले कहाँ तक बेटा? 90 डेज पहले तक। बोला है कम से कम क्या कर दो बेटा, जल्दी बोलो फटाफट से, यहाँ पे इन्फॉर्म कर दो, किसको? मेंबर को। बोलो हाँ या ना कि भैया हम क्या करने वाले हैं, auditor अपॉइंट करने वाले हैं। बोले ठीक है। ईजीएम को बोले, बोले ये पता नहीं है। बोले ठीक है, जब भी ईजीएम कंडक्ट करना होगा ठीक उसके 21 दिन पहले नोटिस चली जाएगी। बोलो हाँ कि ना, कि इस दिन ईजीएम कंडक्ट करना है उसके ठीक 21 दिन पहले नोटिस चली जाए। बट उसके काफी समय पहले क्या इन्फॉर्म किया जा सकता है मेंबर को कि नहीं किया जा सकता है? किया जा सकता है। तो कहने का मतलब क्या है कि ये जो ईजीएम है बेटा 90 डेज के आगे नहीं जाना चाहिए। यस और नो? जैसे एग्जाम्पल के तौर पे अगर आप मेरी बात शान समझना, ईजीएम अगर मैं कंडक्ट करने वाला हूं, ओके, थर्टी फर्स्ट या थर्टी एथ इलेवन टू थाउजेंड ट्वेंटी टू को, बराबर है। हमारी कंपनी कब इनकॉर्पोरेट हुई है बेटा, बोलो जरा फटाफट से, फर्स्ट अप्रैल 2022 को, बराबर, हाँ या ना? नॉर्मली 30 दिन में यहाँ पे बोर्ड ऑफ डायरेक्टर के पास पावर था auditor अपॉइंट करने का, यस और no? But fails to appoint रहा, यस और नो? तो बोले साहब क्या करना है, कम से कम बोलो जरा फटाफट से। यहाँ पे मैंने इस पॉइंट पे क्या कर दिया, inform member to come on appoint auditor in EGM, yes और नो? बट इस तारीख को मुझे ईजीएम पता नहीं थी कि ईजीएम मैं कब कंडक्ट करूंगा। क्लियर है या नहीं क्लियर है? यस। अब ये डेट चलता रहा, चलता रहा, चलता रहा, चलता रहा, इस दिन इनने नोटिस भेज दी। हो सकता है बेटा कि नोटिस क्या भेजी कि थर्टीएथ इलेवन ट्वेंटी टू को ईजीएम है, बोलो हाँ या ना।
यस और नो? यस। तो यहाँ पे आपको दो चीजें चेक करनी। नंबर वन की नोटिस जो है वो 21 दिन पहले जाना चाहिए, बोलो हाँ या ना। तो नोटिस मान लो इनने कब भेज दिया, नोटिस इनने कब भेजा, 30/11 को, अ, ईजीएम है, तो नोटिस इनने कब भेज दिया, 1/11/22, चलेगा? बोलो जरा फटाफट से। मेंबर को नोटिस भेज दिया 1/11/22 को कि ईजीएम होने वाला है जहां पे हम ऑडिटर अपॉइंट करने वाले हैं, बोलो जरा फटाफट से, हो सकता है या नहीं हो सकता है? कम ऑन यार एवरीवन। हाँ, और इनने 10 अगस्त को, क्या बोला मैंने, 10 अगस्त को 2022 क्या कर दिया था, मेंबर को इन्फॉर्म कर दिया था। बताओ जरा फटाफट से, according to the provision of the act क्या दोनों चीजें हम कंप्लाई कर रहे हैं या नहीं कर रहे? कम ऑन एवरीवन। पहला, पहला कंप्लायंस आप देखो क्या बोल रहा है ये, 90 डेज के अंदर अंदर, बोलो हाँ या ना? यही लिखा है बेटा, क्या लिखा है? It shall inform the members of the company who shall within 90 days at an EGM appoint such auditor. तो at an EGM, EGM, uh, uh, auditor कब अपॉइंट होगा बेटा? यहां पे, बोलो हाँ या ना? Auditor must be appointed, यही है ना, यही लिखा है ना, एट एन ईजीएम लिखा है, auditor must be appointed, मतलब ईजीएम में ही अपॉइंट होगा और कहीं नहीं होगा, बराबर है क्या? हाँ या ना? यस। फिर क्या बोल रहा है बेटा, विद इन 90 डेज। विद इन 90 डेज का मतलब क्या हो गया? विद इन 90 डेज का मतलब क्या हो गया? जल्दी बोलो फटाफट से। 90 डेज मतलब कौन सा 90 डेज? ईजीएम में अपॉइंट करना है, that is okay, at an EGM that is okay, but कौन सा 90 डेज? एक बात बताओ, ये वाला पॉइंट कवर होगा क्या इसमें, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर वाला? जब बोर्ड ऑफ डायरेक्टर ऑडिटर ने ऑडिटर को अपॉइंट करना है, ये बोर्ड मीटिंग वाली डेट कवर होगी क्या? जल्दी बोलो फटाफट से। नहीं होगी, बराबर है, नहीं होगी ना, 90 डेज यहां से तो नहीं होगा ना, हाँ या ना? क्योंकि यहां तक तो पावर किसके पास था, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर के पास था। बोर्ड ऑफ डायरेक्टर नहीं कर पाया तो अब ठीक बोल रहा है इसके आगे 90 डेज, बराबर है, हाँ या ना? यहां से लेके यहां तक का कुछ होना चाहिए 90 डेज का, बराबर, यस और नो, यही होना चाहिए ना, हाँ या ना? तो इसका मतलब क्या किया होगा बोर्ड ऑफ डायरेक्टर ने, जैसे ही बोर्ड ऑफ डायरेक्टर ऑडिटर को अपॉइंट नहीं कर पाया, उसने क्या किया होगा बेटा, जल्दी बोलो फटाफट से, इन्फॉर्म किया होगा। तो जिस दिन वो इन्फॉर्म करेगा, क्या बोला मैंने, क्या बोला मैंने, जल्दी बोलो फटाफट से, जिस समय पे वो इन्फॉर्म करेगा, यस और नो।
बोलो जरा फटाफट, यस और नो। जिस दिन वो इन्फॉर्म करेगा, इन्फॉर्म बताओ वो तुरंत ही कर देगा या टाइम लगाएगा बेटा? कितना टाइम लगेगा? एक दिन या पांच दिन, दस दिन, पचास दिन? वो इन्फॉर्म कर रहा है या इंफॉर्मेशन मेंबर को मिलनी चाहिए, ये बताओ, ये इंपॉर्टेंट है। इंटीमेशन डेट कौन सा डेट? जब बोर्ड ऑफ डायरेक्टर इंटीमेट कर रहा हो या इंटीमेशन मेंबर को मिल रही हो? बोलो जरा फटाफट से। यहाँ पे देखो क्या लिखा बेटा, it shall inform the member of the company. मतलब क्या लिखा बेटा? It shall inform the member, मतलब ये किसकी बात कर रहा है? मेंबर को मिल रही है या मेंबर को कर दिया? It shall inform the member, मतलब ये किसके लिए बात किया जा रहा है बेटा? डायरेक्टर पॉइंट ऑफ व्यू बात किया जा रहा है। बोलो हाँ या ना? ये नहीं बोल रहा है कि जिस दिन मेंबर को पता चले, ये बोल रहा है जिस दिन आप मेंबर को इन्फॉर्म कर दो। यस और no? Yes. Who shall within 90 days at an EGM appoint such member. तो आप जिस दिन इन्फॉर्म करो, बताओ आप किस दिन इन्फॉर्म करोगे? आज आप नहीं कर पाए बेटा, बराबर है, और कंपनीज एक्ट बोल रहा है तीस दिन के अंदर अंदर करना ही है फर्स्ट auditor को, तो आप जल्दी जल्दी फर्स्ट auditor को अपॉइंट करना चाहोगे, बोलो हाँ या ना? आप फ-, जल्दी जल्दी फर्स्ट auditor अपॉइंट करना चाहोगे, हाँ या ना? तो जैसे ही आपने फेल किया कि भाई अब auditor को अपॉइंट नहीं कर पाए, तो आप आज उसी दिन या अगले दिन आप इन्फॉर्म कर दोगे, अपनी तरफ से आप इन्फॉर्म कर दोगे, बोलो हाँ या ना? तो प्रैक्टिकली मैं बोलता हूं 90 डेज कहां से बेटा? 90 days from the date of come on intimation. क्या बोलूंगा मैं? 90 days from come on date of, date of intimation. बोलो ना, टू मेंबर लिखूं या बाय डायरेक्टर लिखूं? इंटीमेशन बाय बोर्ड ऑफ। समझ में आया या नहीं आया? यस और नो? यस। तो 90 days from the date of intimation by director आप क्या करो बेटा? Appoint auditor, first auditor at EGM. Yes और नो? यस। इसका मतलब क्या हुआ बेटा? EGM must be convened within 90 days from the date of intimation. Yes और नो? क्योंकि ईजीएम में ही अपॉइंट करना है, तो अल्टीमेटली ईजीएम जो है 90 डेज में अपो-, क्या होना चाहिए बेटा? कंडक्ट होना चाहिए, बराबर है कि नहीं है? हाँ या ना? क्योंकि आप auditor कहां पे अपॉइंट कर रहे हो बेटा? ईजीएम में। तो ईजीएम 90 डेज में अपॉइंट होना चाहिए, तभी तो auditor 90 डेज में अपॉइंट होगा। पिक्चर क्लियर है या नहीं क्लियर है? यस और नो? ये, ये पिक्चर क्लियर है या नहीं क्लियर? एवरीवन क्लियर और नॉट क्लियर?
यस। और एक बार अब मान लो थर्टी एथ इलेवन टू थाउजेंड ट्वेंटी टू को अपॉइंट हो गया, तो ये auditor कब तक कंटिन्यू करेगा बेटा, जल्दी बोलो फटाफट से। Till the date of come on first AGM only, बराबर है क्या? तो अगर आपका फर्स्ट एजीएम कब कंडक्ट हो गया, मिनिमम फर्स्ट अप्रैल को होगा, बोलो हाँ या ना? फर्स्ट अप्रैल 23 बराबर है। तो अगर फर्स्ट अप्रैल 23 को फर्स्ट एजीएम हो गई तो कहाँ तक कंडक्ट कर रहा है बेटा, कहाँ तक होल्ड करेगा ऑफिस को? फर्स्ट अप्रैल 2023 तक। I hope I am clear और नॉट क्लियर। फर्स्ट auditor का कॉन्सेप्ट क्लियर है या नहीं क्लियर है, बोलो जरा फटाफट से एवरीवन। यस। तो अब एक क्रक्स यहाँ पे और लो, अगर मान लो 139 1 में कौन अपॉइंट करता है बेटा, जल्दी बोलो फटाफट से, मेंबर। प्रायोरिटी किसके पास है बेटा? मेंबर के पास है, बोलो हाँ या ना। पर अगर मैं बोलूं, मेरी बात ध्यान से, फर्स्ट auditor के केस में पहला प्रायोरिटी किसके पास है बेटा अपॉइंट करने का? फर्स्ट प्रायोरिटी यहाँ पे किसके पास है बेटा? मेंबर के पास। बट फर्स्ट प्रायोरिटी यहाँ पे किसके पास होगी बेटा? बोर्ड ऑफ डायरेक्टर के पास। अगर बोर्ड ऑफ डायरेक्टर नहीं कर पाया, if not, then second priority किसके पास चली जाएगी बेटा? हाँ, पिक्चर क्लियर है या नहीं क्लियर है? यस और नो? यस। casual vacancy के केस में क्या हो रहा है बेटा बताओ? पहली, पहली, हाँ, पहली जो है बोर्ड ऑफ डायरेक्टर के पास है, इफ नॉट देन किसके पास है बेटा? मेंबर के पास है। किसी को कोई दिक्कत है? किसी को कोई दिक्कत है? ओके। पर अगर मैं बोलता हूं गवर्नमेंट कंपनी है, क्या है बेटा? गवर्नमेंट कंपनी है, यस और नो, बराबर है। तो नॉर्मली अगर मैं बात करूं तो पहली प्रायोरिटी किसके पास है बेटा? पहली प्रायोरिटी किसके पास है, जल्दी बोलो फटाफट से। गवर्नमेंट कंपनी के केस में पहली प्रायोरिटी किसके पास है? First priority. Normally first priority किसके पास रहेगी बेटा, जल्दी बोलो फटाफट से। नॉर्मली, नॉर्मली अगर अपॉइंट करना है तो किसके केस में है बेटा? मेंबर के केस में, बोलो हाँ या ना, बराबर, यस और नो। अच्छा, casual vacancy अगर आ गया तो किसके केस में बेटा, जल्दी बोलो फटाफट से। casual vacancy केस में सीएजी के पास है। किसके पास है? सीएजी के पास है, बोलो हाँ या ना। अच्छा, सीएजी अगर नहीं कर पाया तो फिर बोर्ड ऑफ डायरेक्टर के पास, बोलो हाँ या ना। भाई रिकमेंड कर रहा था ना, बोलो हाँ कि ना। सीएजी, हाँ, सीएजी अगर नहीं कर पाया तो फिर किसके पास बेटा? बोर्ड ऑफ डायरेक्टर के पास। और अगर ऑडिट कमेटी है तो आगे फिर ऑडिट कमेटी के पास जाएगा, ऑडिट कमेटी नहीं है तो फिर किसके पास जाएगा बेटा? बोर्ड ऑफ डायरेक्टर के पास, बोलो हाँ या ना। और बोर्ड ऑफ डायरेक्टर भी अगर नहीं कर पाता है तो फिर किसके पास है बेटा? मेंबर के पास। और मान लो मेंबर भी नहीं कर पाता तो फिर कौन करेगा बेटा? ट्रिब्यूनल करेगा। कौन करेगा?
ट्रिब्यूनल। आ रहा है बात समझ? सेम यहाँ पे भी tribunal. I hope I am clear, हाँ या ना? यस। फर्स्ट auditor के केस में बताओ, फर्स्ट auditor के केस में बोर्ड ऑफ डायरेक्टर, और चूँकि फर्स्ट auditor अब गवर्नमेंट कंपनी के केस में है तो सीएजी याद आ जाएगा। कौन आ जाएगा बेटा, जल्दी बोलो फटाफट से, सीएजी। अगर इफ नॉट, और अगर ऑडिट कमेटी नहीं है तो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर, और अगर ऑडिट कमेटी है तो ऑडिट कमेटी, और देन ऑडिट कमेटी नहीं कर पाई तो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर। समझ में आ रहा है? और बोर्ड ऑफ डायरेक्टर अगर नहीं कर पाया तो कौन करेगा बेटा, मेंबर। कुछ समझ में आ रहा है क्या? एवरीवन क्लियर और नॉट क्लियर? बोलो जरा फटाफट, यस और नो। और अगर मेंबर भी नहीं कर पाया तो फिर कौन करेगा बेटा, ट्रिब्यूनल करेगा। पिक्चर अगर यहाँ तक क्लियर हो तो बताओ। फर्स्ट auditor कौन अपॉइंट कर रहा है बेटा, कहाँ पे अपॉइंट हो रहा है, 139 सबसेक्शन 6 एंड सबसेक्शन 7, बराबर है क्या, हाँ या ना? तो सबसेक्शन 6 किसके केस में आ रहा है बेटा, इसके केस में आ रहा है, 139 सबसेक्शन 6 नॉन गवर्नमेंट कंपनी के केस में। बट गवर्नमेंट कंपनी के केस में कौन सा आ रहा है बेटा, जल्दी बोलो फटाफट से, 139 सबसेक्शन 7 आ रहा है, बराबर है, यहाँ पे 6 आ गया। casual vacancy कहाँ पे आ रही है बेटा, 139 सबसेक्शन 8 में, बोलो हाँ या ना, 139 सबसेक्शन 8 में। तो एक बार आप पिक्चर क्लियर कर लें क्या, बोलो जरा फटाफट, देखिए क्रक्स क्लियर हो तो सेक्शन एक बार देख लेते हैं फटाफट से। Yes, everyone in the class clear और not clear? Everyone in the class, I am asking from everyone, it means everyone. Okay, 139 subsection 7 को देखो क्या बोलता है बेटा, notwithstanding anything contained in subsection 1 and subsection 5। Subsection 5 क्या है बेटा, subsequent auditor. Subsequent auditor को हम बाद में देखते हैं, ठीक है, ध्यान से समझना। इन केस ऑफ क्या लिखा है बेटा, गवर्नमेंट कंपनी, और थर्ड में है कंपनी कंट्रोल्ड बाय गवर्नमेंट। पढ़ के देख लो एक बार, हाँ या ना, ये लिखा है ना, या तो गवर्नमेंट कंपनी हो या तो कौन सी कंपनी हो बेटा, कंपनी कंट्रोल्ड बाय गवर्नमेंट। मतलब कौन है बेटा, पब्लिक कंपनी थी, पब्लिक कंपनी या सुनो पब्लिक हेल्ड गवर्नमेंट कंपनी बोलूँगा इसको मैं, क्या बोलूँगा बेटा, पब्लिक हेल्ड गवर्नमेंट कंपनी, जहाँ पे उसका पेड अप शेयर कैपिटल 51% से ज्यादा किसके पास है बेटा, गवर्नमेंट के पास है। That is called as what, public held government company. बोलो हाँ या ना? यस। देखो फर्स्ट auditor कौन अपॉइंट कर रहा है बेटा, shall be appointed by, come on क्या लिखा है, कम ऑन कम ऑन क्या लिखा बेटा, CAG of India within come on 60 days. Yes और no? Normally first auditor board of director कब तक में अपॉइंट करता है बेटा, 30 दिन के अंदर। बोर्ड ऑफ डायरेक्टर कब करता है बेटा, 30 दिन। और सीएजी कब तक में करेगा बेटा, 60 डेज। याद आएगा, हाँ या ना? यस। पिक्चर क्लियर है या नहीं क्लियर है? यस। अच्छा, और इसको जो इन्फॉर्म करना है, इन्फॉर्म करना है किसको इन्फॉर्म करेगा बेटा, जल्दी बोलो फटाफट। सी एंड जी एजी को, कंपनी को इन्फॉर्म करना पड़ेगा कि नहीं करना पड़ेगा, बोलो जरा फटाफट से।
कंपनी किसको इन्फॉर्म करेगी बेटा? कंपनी किसको इन्फॉर्म करेगी? सी एंड एजी को। और सी एंड एजी किसको अपॉइंट करेगा बेटा? फर्स्ट auditor को अपॉइंट करेगा। बोलो हाँ या ना। अब ये बोलता है अगर CAG of India does not appoint such auditor within the said period, बराबर या सुनो, तो फिर सेकंड प्रायोरिटी किसके पास आ गई बेटा? जल्दी बोलो फटाफट से। बोर्ड ऑफ डायरेक्टर के पास। कब? अगर ऑडिट कमेटी ना हो। बोलो हाँ या ना, क्योंकि ऑडिट कमेटी को कौन लाता है बेटा? Board of director. तो अगर ऑडिट कमेटी की कॉन्स्टिट्यूशन नहीं है तो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर के पास चला जाएगा। बोलो यस और नो। और अगर ऑडिट कमेटी है तो वो ऑडिट कमेटी के पास जाएगा, क्योंकि audit committee is a representing body of board of director only. Yes और नो? यस। तो ये बोलते हैं साहब board of director of the company shall appoint, कितना दिया बेटा? बोर्ड ऑफ डायरेक्टर के पास कितना पावर है? जल्दी बोलो फटाफट से। तो अगर पहला पावर किसके पास है? सीएजी के पास, यस नो, गवर्नमेंट कंपनी के केस में। और नॉन गवर्नमेंट कंपनी के केस में बोर्ड ऑफ डायरेक्टर के पास। बोलो हाँ या ना। तो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर 30 दिन में कर रहा है। गवर्नमेंट कंपनी के केस में पहली प्रायोरिटी किसके पास है बेटा? सीएजी के पास। यस और नो? सीएजी 60 में कर दे, अगर नहीं कर पाता, if not then second priority किसके पास चली जाएगी बेटा? बोर्ड ऑफ डायरेक्टर। उसके केस में 30 दिन ही है, 30 दिन है, बराबर है, हाँ या ना? यस और नो? यस। इसके बाद क्या बोल रहा है बेटा, ध्यान से समझना। यहाँ पे मेंबर को दिया था बेटा, मेंबर के पास पावर गई थी कि नहीं गई थी? नॉन गवर्नमेंट कंपनी के केस में गई थी। कितना बेटा? 90 डेज। बोलो हाँ या ना। तो अगर बोर्ड ऑफ डायरेक्टर नहीं कर पाया तो फिर मेंबर के पास पावर है बेटा, कितने दिन में करने का बेटा? 90 डेज में। बोलो हाँ या ना। और ये अब बोल रहा है गवर्नमेंट कंपनी के केस में अगर बोर्ड ऑफ डायरेक्टर 30 दिन में नहीं कर पाया, लिखा है क्या बेटा? In the case of failure of the board to appoint such auditor within the next 30 days, yes और नो? तब बोर्ड ऑफ डायरेक्टर क्या करेगा बेटा? इन्फॉर्म करेगा किसको? मेंबर को। बोलो हाँ या ना। फिर क्या करेगा बेटा? नोटिस भेजेगा किसको बेटा? अंडर सेक्शन 101, हाँ या ना। इसके बाद क्या कंडक्ट होगा बेटा? ईजीएम। बोलो हाँ या ना। और ये ईजीएम कब तक में कंडक्ट होना चाहिए बेटा? अब यहाँ पे कितना लिखा हुआ बेटा? 60 दिन में। कितना लिखा है बेटा? 60 डेज। याद रहेगा क्या ये पॉइंट? जल्दी से बोलो फटाफट से, हाँ या ना। तो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर के पास कितना टाइम लिमिट है बेटा? जल्दी बोलो फटाफट से। और directly first priority board of director को दी जा रही है, कहां पे बेटा? नॉन गवर्नमेंट कंपनी के केस में। अगर गवर्नमेंट कंपनी है तो पहली प्रायोरिटी किसको दी गई है बेटा? सीएजी को। बोलो हाँ या ना। अदरवाइज नॉर्मली किसको दी जाती है दोनों केस में बेटा? मेंबर को। बोलो हाँ कि ना। नॉर्मल auditor है तो मेंबर ही अपॉइंट करेगा एजीएम में, बराबर है क्या? बट फर्स्ट auditor है तो कौन अपॉइंट करेगा गवर्नमेंट कंपनी के केस में? सीएजी विद इन 60 डेज। नहीं कर पाए, अच्छा विद इन 60 डेज कहां से बेटा? From the registration of the company, yes और नो? क्योंकि पहली प्रायोरिटी हमेशा कहां से आ रही है बेटा? रजिस्ट्रेशन से। अगर आप नहीं कर पाए तो फिर क्या बोलते हैं? नेक्स्ट 30 डेज, मतलब कितना हो जाएगा? 90। 60 प्लस 30 कितना हो जाएगा बेटा? 90 डेज। बोलो हाँ या ना। ये लिखा है ना नेक्स्ट 30 डेज, लिखा है कि नहीं लिखा है? मतलब from the date of registration से ही 30 दिन और दे दिया जाएगा, बराबर है क्या? बट ये जो 60 डेज आ रहा है बेटा, ये कहां से आ रहा है बेटा? From the date of intimation. कहां से? यहां से। 60 डेज कहां से आ रहा है बेटा? यहां से। समझ में आ रहा है या नहीं आ रहा है? यस और नो?
जल्दी बोलो फट। अच्छा एक बात बताओ, नॉर्मली प्रैक्टिस क्या होगी कि उसी दिन जो है इन्फॉर्म कर दिया जाएगा, यस और नो? जिस दिन बोर्ड ऑफ डायरेक्टर की मीटिंग हुई, फेल हुआ, auditor हम अपॉइंट नहीं कर पाए, उसी दिन क्या कर देगा वो, इन्फॉर्म कर देगा और उसी दिन से आप 60 डेज कवर कर सकते हो, यस और नो? बट इसने ये नहीं बोला कि जिस दिन board of director, uh, fail to appoint है, यस और नो, मतलब जिस दिन बोर्ड ऑफ मीटिंग हुई है उस दिन से 60 डेज नहीं काउंट कर रहा है। किस दिन से 60 डेज काउंट कर रहा है बेटा? जिस दिन से बोर्ड ऑफ डायरेक्टर क्या कर रहा है बेटा, मेंबर को कम ऑन इन्फॉर्म कर रहा है, यस और नो? आ रहा है बात समझ में, यस और नो एवरीवन? और वहां से कितना बेटा, 60 days. I hope I am clear और नॉट क्लियर? पिक्चर क्लियर है? बोलो जरा फटाफट से। ये, ये, ये फर्स्ट auditor वाला पिक्चर क्लियर है या नहीं क्लियर है एवरीवन? यस और नो? हाँ, अब मेरी बात ध्यान से समझना बेटा। अब अगर मेरी बात समझ में आए, ठीक है, यहां तक क्लियर है एवरीवन, सभी को? एवरीवन सभी को यस। अब देखो यहाँ पे गवर्नमेंट कंपनी, अब मैं किसकी बात कर रहा हूँ बेटा, गवर्नमेंट कंपनी की बात कर रहा हूँ। किसकी बात कर रहा हूँ, जल्दी बोलो फटाफट से। गवर्नमेंट, गवर्नमेंट कंपनी इनकॉर्पोरेट हुई कब बेटा, फर्स्ट अप्रैल 2012 को, यस और नो? चलो फर्स्ट अप्रैल 2012 को इनकॉर्पोरेट हुई, ठीक है। अब ये क्या बोल रहा है बेटा, सीएजी क्या करेगा बेटा, जल्दी बोलो फटाफट से। फर्स्ट auditor अपॉइंट करेगा क्या? यस करेगा। कब तक में करेगा, जल्दी बोलो फटाफट से। Within 60 days from the date of registration, हाँ या ना? यस। फर्स्ट auditor अपॉइंट हो गया क्या 139(7 पे? बोलो जरा फटाफट से, यस और नो? हो गया। अच्छा अब मान लो अगर सीएजी नहीं कर पाए तो क्या करूं मैं बेटा? अगर नहीं कर पाया, no, then board of director आ जाएगा। बोर्ड ऑफ डायरेक्टर कब तक में करेगा बेटा? कर सकता है, हाँ कर सकता है। कब तक में? नेक्स्ट 30 डेज। मतलब कहां से बेटा? यहां से, यस और नो? जिस दिन से इनकॉर्पोरेशन हुआ है तो यस, तो इनकॉर्पोरेशन प्लस 60 प्लस 30, बोलो हाँ या ना? अच्छा बोर्ड भी नहीं कर पाए तो क्या होएगा बेटा? मेंबर करेगा। कहां से करेगा बेटा, जल्दी बोलो फटाफट से। Within 60 days from intimation by the board at EGM. I hope I am clear और नॉट क्लियर? क्लियर। ये पिक्चर क्लियर हो गया, मतलब 60 डेज ये प्लस 30 डेज ये प्लस 60 डेज और पकड़ लो, तो ऑलमोस्ट ये पूरा गेम जो है 150 दिन का हो जाएगा, हाँ या ना? बराबर है या नहीं है, हाँ या ना? मतलब अगर इतना कुछ प्रॉब्लम आ रहा है, मतलब 5 महीने के अंदर अंदर, बोलो जरा फटाफट से, यही हुआ ना, 30 इंटू 5, हाँ, तो 5 महीने के अंदर अंदर जो है किसी भी प्रकार से फर्स्ट auditor अपॉइंट हो जाना चाहिए। I hope I am clear with this. 150 समझ में आ गया दिन की नहीं समझ में आया? यस और 90 तो हो ही गया था, तो 90 प्लस 60 और कर दिया, अराउंड 150 डेज के आसपास मैक्सिमम इतना टाइम है आपके पास फर्स्ट auditor अपॉइंट करने का, यस और नो, बाय हुक और क्रुक। अब मान लो अब यहाँ पे ये फर्स्ट auditor आ गया बेटा, बोलो हाँ या ना? अब ये फर्स्ट auditor कब तक पीरियड ऑफ होल्डिंग रहेगी बेटा, जल्दी बोलो फटाफट से, क्योंकि फर्स्ट एजीएम कब तक रहेगा बेटा, 31 दिसंबर 2013, बोलो हाँ या ना?
हम्म, तो पीरियड ऑफ होल्डिंग कब तक रहेगा बेटा इसका? फर्स्ट एजीएम तक। यस और नो? एक बार फर्स्ट एजीएम हो गया, ये आपका पूरा का पूरा पहले साल का कहानी खत्म हो गया। बोलो हाँ कि ना? चलो अब मान लो फर्स्ट एजीएम हुआ बेटा, अब इसके बाद कौन सा, इसके बाद कौन सा 139(1 लग जाएगा, बराबर है क्या? और 139(1 के केस में सीधा 5 साल के लिए अपॉइंटमेंट होएगा, बराबर है क्या? हाँ या ना? पक्का 100%? तो अगर 139(1 लगेगा बेटा, कौन अपॉइंट करेगा जल्दी बोलो फटाफट से? मेंबर, बराबर है, हाँ या ना? ओके, अब मेरी बात ध्यान से समझना। अब यहाँ पे एक सेक्शन आता है 139(5, क्या बोला मैंने? 139(5। अब मेरी बात समझना, नॉर्मली आप बोल रहे हो 139(1 के केस में अगर लगा 139(1 लगा तो मेंबर ही करेगा, बोलो हाँ या ना? बट सब सेक्शन 5 क्या बोला है बेटा? Notwithstanding anything contain in sub section 1, भूल जाओ सब कुछ। अगेन इसने बोल दिया, अब यहाँ पे 139(1 लगना था, मेंबर ने अपॉइंट करना था, बराबर है क्या? बोले साहब भूल जाओ। क्यों? क्योंकि कंपनी कौन सी है बेटा? देखो ना, notwithstanding anything contain in subsection 1 in case of come on, क्या लिखा है बेटा? गवर्नमेंट कंपनी और कंपनी कंट्रोल्ड बाय कौन, क्या लिखा है? गवर्नमेंट। बोलो हाँ या ना? नॉर्मली 139(1 आपको पढ़ा है, आपने बोला सर 139(1 लगना चाहिए, बोलो हाँ या ना? बट 139(5 ने स्पेसिफिकली बोल दिया 139(1 को भूल जाओ, बोलो हाँ कि ना? मतलब गवर्नमेंट कंपनी के केस में auditor कौन अपॉइंट करेगा बेटा? कौन अपॉइंट करेगा जल्दी बोलो। हाँ, तो अब इस केस में समझ में आ गया क्या, हाँ या ना? कौन अपॉइंट कर रहा है बेटा? हाँ, तो no need to inform, yes और नो? सीएजी, सीएजी को अब इन्फॉर्म करने की जरूरत नहीं है। 139(5 ने पावर दिया हुआ है किसको बेटा? सीएजी को। बोलो हाँ या ना? सीएजी क्या करेगा बेटा? Appoint subsequent auditor under section come on 139(5 read with power given to what? Auditors. बोलो हाँ या ना? 143 पावर की बात किया था ना, हाँ या ना? पावर, यस। 141 क्वालिफिकेशन डिस्क्वालिफिकेशन था एंड 143 क्या था बेटा? Power and duties of auditor. पढ़ाया था नहीं पढ़ाया था, हाँ या ना? अब इसमें स्पेसिफिकली ये बोल रहा है बेटा 5 6 7 कंप्लाई करना है, बट चलो 5 6 7 समझते हैं, बट ये क्या बोला बेटा? सीएजी अपॉइंट करेगा। सीएजी अपॉइंट कर रहा है duly qualified within a period of, come on क्या लिखा है बेटा? 180 days from the commencement of the financial year लिखा है क्या? बोलो जरा फटाफट से, यस और नो?
अरे जल्दी बोलो यार, यस और no. From the commencement of the financial year who shall hold office till the conclusion of the AGM. मतलब गवर्नमेंट कंपनी के केस में क्या वो पांच साल वाला सिस्टम चलेगा क्या? पिक्चर क्लियर हो जाए, बोल दो जरा फटाफट से, यस और नो। अभी तक आपको क्या बता रहा था, कोई भी कंपनी हो, कौन अपॉइंट कर रहा है बेटा? मेंबर अपॉइंट कर रहा है। किसके हिसाब से बेटा? 139(1 के हिसाब से। बोलो हाँ या ना। बट 139(5 ने क्या बोल दिया? 139(1 को भूल जाओ। किसके केस में बेटा? गवर्नमेंट के केस में। बोलो हाँ या ना। Only and only government company के केस में 5 ओवर रूल कर रहा है किसको बेटा? सबसेक्शन 1 को। बोलो हाँ कि ना। पिक्चर क्लियर है एवरीवन? बराबर है। तो यहां पे अब अगर सीएजी अपॉइंट करता auditor को, बताओ कब तक में करेगा बेटा? कब तक में करेगा? जल्दी बोलो फटाफट से। 6 months from end of financial year, yes और नो? मतलब 180 डेज बोल रहा है। 180 डेज कब से बेटा? 31 मार्च। अब मेरी बात ध्यान समझना, 31 मार्च, यस और नो? तो फर्स्ट एजीएम की ये वेट करेगा कि नहीं करेगा? जल्दी बोलो फटाफट से। ये फर्स्ट एजीएम तक आएगा कि नहीं आएगा? फर्स्ट एजीएम तक फर्स्ट auditor आएगा कि नहीं आएगा? आएगा, आएगा, यस और नो? तो फर्स्ट एजीएम कब तक में हो रहा है बेटा? 31 दिसंबर को हो रहा है। और अब 31 मार्च बराबर है क्या? 13, 2013, यहां पे हमारा एंड ऑफ फाइनेंशियल ईयर है। बोलो हाँ या ना। तो अब यहां से 6 महीना पकड़ो, कितना होता है बेटा? जल्दी बोलो, जल्दी बोलो, 6 महीना पकड़ो, कितना होता है बेटा? Come on come on everyone, सितंबर आ रहा है, बोलो हाँ या ना, बराबर है क्या? यस और नो? तो यहाँ पे ये क्या लिखा है बेटा? ये बोल रहा है साहब subsequent auditor of within a period of 180 days from the commencement of the financial year है। यही मतलब हुआ कि नहीं हुआ? यस। तो अब मेरे को ये बताओ कि अगर इसका एजीएम कब तक में हो रहा है बेटा? जल्दी बोलो फटाफट से, कब तक में हो रहा है? 31 दिसंबर 2013 हो रहा है। बोलो हाँ या ना। 31 दिसंबर 2013 हो रहा है, बराबर है क्या? फर्स्ट एजीएम हो सकता है या नहीं हो सकता है गवर्नमेंट कंपनी के केस में? हो सकता है। तो अब ये बोलते हैं साहब आपका अगर 31 दिसंबर में हुआ है तो क्या subsequent auditor अपॉइंट होगा क्या? जल्दी बोलो फटाफट से, क्या subsequent auditor अपॉइंट हो सकता है या नहीं हो सकता है?
थर्टी एथ, ये कब हो रहा है बेटा? थर्टी फर्स्ट दिसंबर हो रहा है ना, तो तीन महीना बच रहा है कि नहीं बच रहा है? बोलो जरा फटाफट से। थर्टीएथ सितंबर से लेके थर्टी फर्स्ट दिसंबर, तो ड्यू डेट तो इसकी यहीं पे आ गई थर्टीएथ सितंबर पे, कि बोला थर्टीएथ सितंबर तक करना ही है आपको। बट आपका जो एजीएम कंप्लीट हो रहा है बेटा कब तक हो रहा है? थर्टी फर्स्ट दिसंबर। तो ऑलरेडी थर्टी फर्स्ट दिसंबर तक कोई ऑडिटर था या नहीं था बेटा? कोई ऑडिटर वहां पे था कि नहीं था? बोलो जरा फटाफट से। थर्टी फर्स्ट दिसंबर तक ऑडिटर फर्स्ट ऑडिटर रहा होगा कि नहीं रहा होगा? क्योंकि वो क्या बोल रहा है बेटा, टिल फर्स्ट एजीएम तक रहना चाहिए। बोलो हाँ कि ना? बराबर है ना? मतलब ये जो फर्स्ट ऑडिटर ये कहाँ तक कम, अ, कहाँ तक आ रहा है बेटा? यहाँ तक आ रहा है थर्टी फर्स्ट दिसंबर। और ये बोला साहब हमारे पास subsequent auditor को अपॉइंट करने की जो ड्यू डेट है वो कितनी है बेटा? थर्टीएथ सितंबर। बोलो हाँ या ना? बराबर है। और ये जो subsequent auditor है ये कब तक आएगा बेटा? ये कब तक अपना ऑफिस होल्ड कर सकता है बेटा? नेक्स्ट एजीएम तक। बोलो हाँ कि ना? बराबर है कि नहीं है? यस और नो? यस। ये कहां तक कर सकता है बेटा? Next AGM, that is second AGM, that is thirtieth September. बोलो हाँ कि ना एवरीवन? बोलो जरा फटाफट से यस और नो एवरीवन, क्लियर और नॉट क्लियर? तो भैया जब तक मेरी बात हाँ समझ में आ जाए, जब तक ये ऑडिटर जाएगा नहीं तब तक subsequent auditor आएगा नहीं। क्या पिक्चर क्लियर है? यस और नो एवरीवन? क्या पिक्चर क्लियर हो रही है या नहीं क्लियर हो रही? यस और नो? यस। तो इस केस में, इस केस में कोई बताएगा मेरे को कि subsequent को ऑडिटर को क्या हम थर्टी फर्स्ट दिसंबर पे अपॉइंट कर सकते हैं या नहीं कर सकते? थर्टी फर्स्ट दिसंबर को अपॉइंट कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं? बोलो जरा फटाफट से। कॉन्सेप्ट समझ में आ गया या नहीं आ गया? क्वेश्चन समझ में आया क्या? जल्दी बोलो फटाफट से, क्वेश्चन समझ में आया क्या मेरा? कम ऑन एवरीवन, समझ में आया या नहीं आया? यस और नो? यस। तो ये बोल रहे साहब थर्टी फर्स्ट दिसंबर तक तो है हमारा कौन? फर्स्ट ऑडिटर। तो जब ऑडिटर है तो दूसरा ऑडिटर अपॉइंट करने की जरूरत बोलो जरा फटाफट से नहीं होगी। यस और नो? फिर अटक गए, हाँ या ना? हेलो एवरीवन, थर्टी फर्स्ट दिसंबर तक फर्स्ट, यार बोलते क्यों नहीं हो तुम लोग? क्वेश्चन कुछ पूछ रहा हूं मैं, थर्टी फर्स्ट दिसंबर तक है पूछ रहा हूं मैं, थर्टीएथ सितंबर होना चाहिए क्या? थर्टीएथ सितंबर के बाद कर सकते हैं कि नहीं कर सकते?
बोलो, कर सकते हैं नहीं कर सकते? कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं, यस और नो। तो इस केस में जो है थर्टी फर्स्ट दिसंबर को जो है क्या करना पड़ेगा आपको? Subsequent auditor अपॉइंट करना पड़ेगा। अपॉइंट करना पड़ेगा या नहीं करना पड़ेगा? यस। और ये subsequent auditor कब तक कंटिन्यू करेगा बेटा? जल्दी बोलो फटाफट से। थर्टीएथ सितंबर 2014 तक। बोलो हाँ कि ना? एवरीवन क्लियर और नॉट क्लियर? अच्छा एक बात बताओ, यहाँ पे सर ये जो तीन महीने का गैप आ रहा है, अगर मान लो ये थर्टी फर्स्ट दिसंबर तक यहाँ पे ऑडिटर है, है कि नहीं है, और इसकी ड्यू डेट जो दी थी वो कहाँ पे दी थी बेटा? थर्टीएथ सितंबर। यस और नो? थर्टीएथ सितंबर। तो एक बात बताओ, ये जो थर्टीएथ सितंबर को अपॉइंट करने की बात कर रहे हैं, क्या मैं यहाँ पे अपॉइंट कर सकता हूँ? इसके आगे क्या मैं normally as per section 139(5 subsequent auditor appoint कर सकता था? नहीं कर सकता था। बोलो हाँ या ना? नहीं कर सकता था ना, डेट तो दी हुई है थर्टीएथ सितंबर, बट मैं बोल रहा हूँ सर आप थर्टीएथ सितंबर पे आप subsequent auditor अपॉइंट कर सकते हो क्या? जल्दी बोलो फटाफट से, सिचुएशन बताओ, इसमें इसमें सॉल्व कैसे करना पड़ेगा अपने को, कैसे सॉल्व करना पड़ेगा सिचुएशन को? नॉर्मली ये बोल रहा है कि subsequent auditor को आप थर्टीएथ सितंबर के आगे अपॉइंट नहीं कर सकते, यही मतलब है। हाँ, और ये बोल रहा है सर हाँ जो फर्स्ट ऑडिटर है मेरा वो कहाँ तक है बेटा? हाँ, तो बताओ बताओ इसका सॉल्यूशन कैसे होएगा? अगर ये थर्टी फर्स्ट दिसंबर तक खिंच जाएगा तो क्या आप subsequent auditor को थर्टीएथ सितंबर के बाद कर सकते हो क्या अपॉइंट? सेक्शन बोलता है आप नहीं कर सकते हो, क्योंकि मैक्सिमम बोल रहा है विद इन 180 डेज। बोलो हाँ या ना? तो क्या करना पड़ेगा, सिचुएशन क्या होएगा इस केस में? बोले फर्स्ट ऑडिटर को थर्टीएथ सितंबर को क्या करना पड़ेगा बेटा? रिजाइन करवाना पड़ेगा। क्या करवाना पड़ेगा बोलो ना जरा फटाफट से। हाँ, क्योंकि फर्स्ट ऑडिटर को तो हमने सहूलियत के लिए रखा हुआ है, बोलो हाँ कि ना? हाँ, दो ऑडिटर बन जाए, दो ऑडिटर की जरूरत नहीं है। तो बोले साहब आप एक काम करो, आप यहाँ पे अपना क्या दे दो बेटा, रेजिग्नेशन दे दो। क्या दे दो? रेजिग्नेशन दे दो। या तो वही फर्स्ट ऑडिटर को हम किसमें कन्वर्ट कर देंगे बेटा, बोलो जरा फटाफट से, subsequent auditor में। I hope I am clear और नॉट क्लियर? पिक्चर क्लियर है एवरीवन? तो वो जो फर्स्ट ऑडिटर है वो कहाँ तक, कहाँ पे कन्वर्ट हो जाएगा बेटा? थर्टीएथ सितंबर को subsequent auditor में कन्वर्ट हो जाएगा। ये सिर्फ पहले साल ही प्रॉब्लम आएगा, बोलो हाँ या ना? और कोई दिक्कत नहीं, लाइफ में एक ही बार प्रॉब्लम है, क्योंकि नेक्स्ट एजीएम जो है वो थर्टीएथ सितंबर तक ही रहेगा। I hope I am clear with this, क्योंकि नेक्स्ट एजीएम के लिए ऑनवर्ड जो ड्यू डेट रहती है वो कौन सी रहती है बेटा? सिक्स मंथ्स रहती है from the end of the financial year, that is the thirtieth September. तो I hope I am clear with this. तो बोले साहब कोई बात नहीं है, आप एक काम करो, इनको रेजिग्नेशन दे दो और subsequent auditor आप अपॉइंट कर दो। बोलो हाँ कि ना?
पिक्चर, पिक्चर क्लियर है या नहीं क्लियर है एवरीवन? चलो हाँ, सेकंड, सेकंड एजीएम ये भी क्लियर है, subsequent, बोलो हाँ या ना? ओके, तो ये यहाँ पे क्लियर हो जाएगा। देन इसके बाद अगेन सीएजी अपॉइंट करेगा क्या, जल्दी बोलो फटाफट से, subsequent auditor 139 सबसेक्शन 5, हाँ या ना? यस। तो यहाँ पे आप क्या करो बेटा, हर साल क्या कर रहा है बेटा, कंट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल आपको क्या कर रहा है बेटा, अपॉइंट कर रहा है। I hope I am clear और नॉट क्लियर। 139(5 क्लियर है या नहीं क्लियर है, बोलो जरा फटाफट से। तो 139(1 किसके केस में लग रहा है बेटा, 139(1 अब किसके केस में लग रहा है everyone? Other than government company. अब समझ में आया या नहीं आया एवरीवन? तो यहाँ पे एवरी कंपनी जो था इसको क्या कर दो बेटा, जल्दी बोलो फटाफट से, other than government company. I hope I am clear with this. हाँ, तो गवर्नमेंट कंपनी के केस में क्या रहेगा बेटा, जल्दी बोलो फटाफट। हर एक साल आपको auditor जो है वो क्या करना पड़ेगा बेटा, अपॉइंट करना पड़ेगा। I hope I am clear, picture clear है एवरीवन? किसी को कोई डाउट? बोलो जरा फटाफट, किसी को कोई डाउट है क्या? कोई डाउट नहीं है। अच्छा, अब मेरी बात ध्यान से समझना। ओके, यहाँ तक क्लियर है, पिक्चर क्लियर है? अच्छा, तो ये किसके, ये किसके केस में आ रहा है बेटा, come on, non government company के केस में। किसके केस में आ रहा है? Non government company. तो गवर्नमेंट कंपनी के केस में कैसा सिस्टम चल रहा है बेटा, जल्दी बताओ फटाफट से। पहला आ गया फर्स्ट auditor, यस और नो, और इसके बाद कौन सा आ गया बेटा, subsequent auditor. और subsequent auditor कौन अपॉइंट कर रहा है बेटा, जल्दी बोलो फटाफट से, बाय सीएजी। और फर्स्ट auditor भी कौन अपॉइंट कर रहा है, by CAG. I hope I am clear, picture clear है, बोलो जरा फटाफट से। यस, वेरी गुड, यहां तक क्लियर हो गया। अब देखना again, government company first auditor appoint किया CAG, first AGM, CAG, subsequent AGM, yes और नो, यहां तक ऐसे ही चल रहा है, बोलो हाँ या ना गवर्नमेंट कंपनी में। बहुत बढ़िया। अब देखो क्या हुआ बेटा, फर्स्ट auditor अपॉइंट हुआ, बराबर, फर्स्ट auditor क्या हुआ बेटा, अपॉइंट हुआ, यस नो। और यहाँ पे क्या होगी बेटा, casual vacancy अराइज होगी, हो सकता है because of death of first auditor. AGM पहले ड्यू डेट था, auditor मर गया, या auditor ने क्या किया बेटा, रिजाइन कर दिया, हो सकता है बेटा casual vacancy आएगा। इस केस में अब बताओ जरा casual vacancy फिलअप कौन करेगा? तो casual vacancy के लिए मैं कहां पे जाऊं बेटा, 139 सबसेक्शन 8, 139 सबसेक्शन 8, बोलो हाँ या ना। स-, समझ में आ रहा है या नहीं आ रहा है एवरीवन? हाँ गुड।
यस यस बेटा, मैं बिल्कुल बिल्कुल, don't worry about that. Yes, ये आ गया देखो। अब ये क्या बोल रहा है बेटा, casual vacancy. Casual vacancy भी क्या लिखा है बेटा, in the case of a company other than the company whose accounts are subject to audit by an auditor appointed by the controller and auditor general of India. तो अभी ये मतलब कौन सी होगी बेटा, नॉन गवर्नमेंट कंपनी। बोलो हाँ या ना, इसको अभी भूल जाओ, बराबर है, यस और no? Yes. And casual vacancy as a result of resignation, okay. In the case of a company whose accounts are subject to audit by an auditor appointed by the CAG, मतलब ये गवर्नमेंट कंपनी की बात कर रहा है, बोलो हाँ या ना। और गवर्नमेंट कंपनी में अगर कोई casual vacancy हुई है तो क्या बोल रहा है बेटा, कौन फिलअप करेगा, जल्दी बोलो फटाफट से, कौन फिलअप करेगा बेटा, CAG, within come on, within come on thirty days, within come on thirty days. आ रहा है बात समझ में, यस और नो? यस। तो अगर मैं बोलता हूं फर्स्ट auditor सीएजी कब तक मैं अपॉइंट करता है बेटा, फर्स्ट auditor सीएजी कब तक मैं अपॉइंट करता है, सिक्सटी डेज। बोलो हाँ या ना, यस और नो। अगर वो नहीं कर पाया तो नेक्स्ट थर्टी डेज, बोलो हाँ कि ना। बोर्ड ऑफ डायरेक्टर करता है नेक्स्ट थर्टी डेज में। याद करो वन फिफ्टी डेज का अभी अभी बताया था, भूल जाते हो आप लोग, यस और नो। तो फर्स्ट सिक्सटी डेज में सीएजी करेगा, नेक्स्ट थर्टी डेज में कौन कर रहा है बेटा, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर। अगर वो भी नहीं कर पाया तो within come on ninety, ninety days, ninety days में कौन कर दे रहा है बेटा, मेंबर कर दे रहा है, बराबर है कि नहीं है, हाँ या ना? यस। और नॉन गवर्नमेंट कंपनी के केस में क्या था बेटा, फर्स्ट auditor कितने दिन में बेटा, फर्स्ट auditor कितने दिन में बेटा, थर्टी डेज में बाय बोर्ड ऑफ डायरेक्टर। और अगर नहीं कर पाया तो, नहीं कर पाया तो मेंबर्स करेंगे कितने तक में, विद इन नाइंटी डेज। बोलो हाँ या ना। और गवर्नमेंट कंपनी के केस में कितने, कितना था बेटा, सिक्सटी डेज, सिक्सटी थर्टी सिक्सटी था, बोलो हाँ या ना। नॉन गवर्नमेंट कंपनी के केस में थर्टी एंड नाइनटी था, एंड गवर्नमेंट के कंपनी के केस में क्या था बेटा, सिक्सटी। कौन कर रहा है बेटा, CAG, if not thirty board of director, if not sixty again member, बराबर है क्या। और अगर नॉन गवर्नमेंट कंपनी है तो उसके केस में थर्टी बोर्ड ऑफ डायरेक्टर, और अगर वो नहीं कर पाया तो मेंबर कर देगा। क्या यही बात बोली थी मैंने, बोलो जरा फटाफट से, फर्स्ट auditor यही बोला था, हाँ या ना, यही बोला था, बोलो जरा फटाफट से, यस और नो? यस। अब casual vacancy आ गई, मेरी बात ध्यान समझना। तो casual vacancy आ गई तो यहाँ पे पहली प्रायोरिटी किसको मिलेगी बेटा, जल्दी बोलो फटाफट से, दोनों ही केस में, सीएजी के केस में, यस और no? Okay. And second priority किसको मिल रही है बेटा, बोर्ड के केस में, बोलो हाँ कि ना।
सेकंड प्रायोरिटी किसको मिल रही है बेटा? बोर्ड के केस में लिखा है ना, in the case CAG of India does not fill the vacancy within the set period, then board of director shall fill the vacancy within next thirty days. बोलो हाँ या ना? तो थर्टी डेज यहाँ पे सीए, सीएजी को दिया गया है, और अगर सीएजी नहीं कर पाता है तो फिर किसको दिया जा रहा है बेटा? जल्दी बोलो फटाफट से, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर। और यही केस हमारा किस में चल रहा था बेटा? फर्स्ट auditor के केस में चल रहा था, जहां पे casual vacancy नहीं अराइज हो रही थी। बोलो हाँ या ना? नॉर्मली सीएजी कर रहा है, और अगर वो नहीं कर पा रहा है तो फिर कौन कर रहा है बेटा? Board of director कर रहा है। I hope I am clear with this everyone. Yes. तो ये ये कौन सा auditor अपॉइंट हो रहा है बेटा? जल्दी बोलो फटाफट से। ये कौन सा वाला? सीवी वाला। कौन सा वाला? Casual vacancy वाला। बोलो हाँ कि ना? Casual vacancy हुआ ना, तो ये बताओ casual vacancy वाला जो auditor है, जो फर्स्ट auditor के डेथ के टाइम पे आया है, वो बेटा कब तक जो है ऑफिस होल्ड करेगा auditor का? जल्दी बोलो फटाफट से। ना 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 ना, फर्स्ट एजीएम तक। अरे भाई फर्स्ट auditor की लिमिट कहां तक थी period of holding? First audit, first AGM. तो अगर फर्स्ट auditor मर गया तो उसके बिहाफ पे ही आ रहा है, बोलो हाँ या ना? तो मैक्सिमम बेटा वो कब तक कर सकता है बेटा? फर्स्ट एजीएम तक कर सकता है। बोलो हाँ कि ना? अब मजे लो, मान लो बेटा यही auditor मर गया, casual vacancy वाला भी मर गया, जो आ रहे हैं सब मरे ही जा रहे हैं। हो सकता है, हो सकता है अब मर गए, बताओ अब क्या करोगे? हम्म, जल्दी बोलो फटाफट से। क्वेश्चन मेरा यही है बेटा कि अगर casual vacancy auditor मर जाए तो क्या इसे भी casual vacancy माना जाएगा? चलो पढ़ लेते बेटा, कोई बात नहीं है। क्या लिखा है बेटा यहाँ पे? क्या लिखा है? क्या लिखा है? क्या लिखा है? एनी casual vacancy. कोई स्पेसिफिक रीजन दिया है क्या? कोई casual vacancy का मतलब क्या हो गया बेटा? जिसपे आपका कोई कंट्रोल ना हो। बोलो हाँ या ना? एग्जाम्पल is death. Death हाँ या ना? डेथ किसी की भी हो सकती है। तो बोले साहब अगर casual vacancy, ऐसा तो नहीं लिखा है ना कि ओरिजिनल auditor मरे तभी होएगा, ऐसा कहीं लिखा है क्या? सोच के देखो ना, ऐसा लिखा है क्या? क्या लिखा है? Any casual vacancy in the office of an auditor. अभी कौन सा auditor है बेटा? कौन सा auditor है बेटा ये? हाँ, फर्स्ट auditor या कोई भी auditor.
कोई भी auditor, कोई भी auditor हो सकता है, बोलो हाँ या ना। Casual vacancy वाला भी auditor auditor ही है ना, हाँ या ना। इसमें ऐसा तो नहीं लिखा एन ओरिजिनल auditor या फर्स्ट auditor या कोई भी auditor हो सकता है। एन auditor लिखे तो auditor मतलब कोई भी auditor हो सकता है, बोलो हाँ या ना। तो अगर किसी की भी डेथ होती है, कोई भी auditor resign करता है, तो उसकी जो अ, और उसकी वजह से अगर casual vacancy arise होती है, यस और नो, तो उस casual vacancy का जो फिलअप है वो कौन करेगा बेटा? सीएजी करेगा। और अगर सीएजी नहीं कर पाया तो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर। बोलो हाँ कि ना। पिक्चर क्लियर है या नहीं क्लियर है? और मेरी बात अगर लॉजिकली समझ में आए तो ये आप सोचो, इंटेंशन सोचो इस प्रोविजन का क्यों दिया गया था, what is the intention? Intention क्या था कि भाई जो casual vacancy arise हुई है उसे तुरंत के तुरंत फिलअप किया जाए, बोलो हाँ या ना। बराबर है। हाँ, अब मेरे को ये बताओ, अगर तुरंत फिलअप करना है तो कौन फिलअप कर सकता है तुरंत? मेंबर करेगा? मेंबर तो एजीएम में करेगा या ईजीएम में करेगा, वो तो लंबा टाइम जाएगा, बोलो हाँ या ना। तो मेंबर को हम दे नहीं सकते, बचा कौन बेटा? बोर्ड ऑफ डायरेक्टर ही बचा, बोलो हाँ या ना। बचा कौन बेटा? जल्दी बोलो फटाफट। हाँ, तो नॉर्मली जब यहाँ पे casual vacancy auditor क्या हुआ बेटा, अ, डे-, डेथ हुई उसकी, तो यहाँ पे कौन करेगा? सीएजी करेगा, चूंकि गवर्नमेंट कंपनी है, बोलो हाँ या ना, यस और नो। और अगर सीएजी नहीं कर पाया तो अगेन कौन करेगा बेटा? बोर्ड ऑफ डायरेक्टर करेगा। I hope I am clear with this. Picture, picture clear है या नहीं क्लियर है? कहानी क्लियर है? यस। और इसकी भी जो, अ, पीरियड ऑफ होल्डिंग होगी बेटा, ये नए वाले की, उसकी भी कहां तक रहेगी बेटा? जल्दी बोलो फटाफट से। तो अगर ये auditor अपॉइंट हुआ तो ये भी auditor 139(8 में ही अपॉइंट होगा, तो पहले सीएजी करेगा, इसके बाद बोर्ड ऑफ डायरेक्टर करेगा अगर सीएजी फेल हुआ। और डेफिनेटली इसका भी जो है that is till next EGM, मतलब ये। यस, क्लियर और नॉट क्लियर बोलो जरा फटाफट से। हाँ जी, क्या बोल रहे बेटा? अब तू मेरे को बता, 30 दिन तो ये टाइम खुद ही ले रहा है ना, बोलो हाँ कि ना? बोल रहा है ना 30 दिन ले रहा है ना, ये तो खुद ही ले रहा है कि भाई 30 दिन तक वैकेंट रहेगा तो भी चलेगा, बोलो हाँ कि ना। तो ठीक है, अगर उस बीच में तुम्हारा फर्स्ट एजीएम कर लेते हो या ईजीएम कर लेते हो तो मेंबर को दे देना, कोई दिक्कत नहीं, क्या फर्क पड़ता है आपको। गेम तो पूरा प्रोविजन, रास्ते तो खुले हैं कि नहीं खुले हैं? खुले हैं। अगर आप चाहते हो मेंबर करे तो फिर आप आगे बोर्ड मीटिंग करोगे ही, बिना बोर्ड मीटिंग के ईजीएम हो सकता है क्या? नहीं हो सकता। बोले जब बोर्ड मीटिंग करने है या तो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर को पावर है तो तुम ही कर दो ना, क्यों मेंबर को परेशान कर रहे हो? क्लियर और नॉट क्लियर है कि नहीं? समझ में आ रहा है या नहीं आ रहा है? क्योंकि मेंबर को भी अगर बुलाना है तो आपको बोर्ड मीटिंग तो करना ही पड़ेगा। तो यार जब पावर बोर्ड ऑफ डायरेक्टर के पास है तो मेंबर के पास क्यों जा रहे हो? डांटेगा कि नहीं डांटेगा मेंबर कि भाई जब तेरे पास पावर था तूने क्यों नहीं अपॉइंट कर दिया, मेरे को क्यों परेशान किया? Picture clear everyone? Yes. अब मान लो यही सिचुएशन अगर गवर्नमेंट कंपनी के केस में subsequent auditor के साथ हो जाए, बराबर है, हाँ या ना? हो सकता है।
बोलो जरा फटाफट से, यस और नो। हाँ भाई, अब मान लो ये मर गया, ये मर गया, सब मर ही जा रहे हैं इस कंपनी में आके, यस और नो। अब ये subsequent auditor है, ये भी मर गया, बताओ अगेन casual vacancy हो गई कि नहीं हो गई? हो गई। अब ये जो डेथ ऑफ subsequent auditor, बताओ इसका अपॉइंटमेंट कौन करेगा बेटा? जल्दी बोलो फटाफट से। अगेन 139(8 लगेगा कि नहीं लगेगा बेटा? 139(8 लगेगा, कौन करेगा बेटा? सीएजी करेगा, यस नो। सेकंड प्रायोरिटी पे अगर नहीं किया तो फिर कौन करेगा बेटा? बोर्ड करेगा। आएगा auditor अपॉइंट होगा 139(8 में, हाँ या ना? लो ये भी मर गया साहब, मर गया, ये भी मर गया। तो पहला कौन मरा बेटा? ए मरा। कौन आया बेटा? बी आया। बी मरा तो कौन आया बेटा? सी आया। सी मर, सी, सी चलता रहा, अब कौन आ गया बेटा? डी आ गया। डी मर गया, कौन आ गया बेटा? ई आ गया। ई मर गया, अब बताओ एफ आ गया। बताओ क्या करूं मैं इसका? ये भी 139(8 में ही अपॉइंट होगा, यस और नो? तो अगेन यहाँ पे CAG and then board of director बराबर है क्या? यस। यहां तक इसका जो रहेगा पीरियड ऑफ होल्डिंग रहेगा। I hope I am clear with this. Picture clear है एवरीवन? किसी को कोई दिक्कत? किसी को कोई दिक्कत बोलो जरा फटाफट से। ठीक है, तो यहाँ पे मैंने एक क्या बताया था बेटा, जब सीएजी subsequent auditor को क्या कर रहा है, अपॉइंट कर रहा है, यस और नो? एक पॉइंट, सारा पॉइंट क्लियर हो गया, यस और नो? तो मैंने आपको क्या क्या कवर कर दिया बेटा? 139(8 कवर कर दिया, 139(6 कवर कर दिया, 139(7 कवर कर दिया। बोलो हाँ या ना? पिक्चर क्लियर है? तो क्या क्या कवर हो गया? 139(1 कवर हो गया, 2 अभी छोड़ दो, 3 छोड़ दो, 4 छोड़ दो, 2 3 4 छोड़ दो, 2 3 4 अभी छोड़ दो, नहीं किया, 5 छोड़ दो, नहीं किया, 6 कवर हो गया, हाँ हो गया, 7 कवर हो गया, हो गया, 8 कवर हो गया, हो गया। बोलो हाँ कि ना? बराबर है, यस। अब बताओ, अब यहाँ पे ये बोल रहा है जब भी आप subsequent auditor अपॉइंट कर रहा है, कौन बेटा? सीएजी, हाँ या ना? क्या बोल रहा है बेटा? रेड विद 143 5 6 7 पढ़ना है। क्या पढ़ना है बेटा? 143 बोलो ना, 5 6 7। 143 में आपको पावर दिखाया था कि नहीं दिखाया था? सिर्फ रेफरेंस ले रहा हूं मैं यहाँ पे। 143 पे ये पावर दिखाया था कि नहीं दिखाया था? अकाउंटिंग स्टैंडर्ड ये, ये सब होना चाहिए, बोलो हाँ या ना? तो ये कौन सा बोल रहा है बेटा? 5 6 7। तो 5 में क्या आ गया? अदर रिपोर्ट्स। 5 में क्या आया बेटा? ये डायरेक्शन ऑफ सीएजी होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए? जल्दी बोलो फटाफट से, डायरेक्शन ऑफ सीजी सीएजी होना चाहिए नहीं होना चाहिए? तो यहाँ पे जो auditor आएगा वो कैसे काम करेगा? जो सीएजी बोलेगा वो auditor काम करेगा, ठीक है। 4 भी था क्या? नहीं था। 6 था क्या बेटा? हाँ 6 था। 6 क्या बोल रहा है बेटा?
Right of CAG to conduct supplementary audit और सप्लीमेंट द ऑडिट रिपोर्ट कर सकता है क्या बेटा? सीएजी ऑफ इंडिया विद इन, ये अपन ने नहीं कवर किया था, कवर किया था क्या? नहीं किया था ना, बोलो हाँ या ना। 4 तक कवर किया था, ये यहाँ तक कवर किया था, याद आया? हाँ, तो 5 क्या बोल रहा है बेटा, ध्यान से देखो, in the case of government company, तो 5 स्पेसिफिकली किसकी बात कर रहा है बेटा? गवर्नमेंट कंपनी और company controlled by government company, बोलो हाँ या ना। तो इस केस में जो भी auditor अपॉइंट हुआ है, कौन auditor है बेटा यहाँ पे? 139(5 वाला, बोलो हाँ या ना। Subsequent auditor, ठीक है, subsequent auditor, यस और नो? यस, ओके। यहाँ पे मेरी बात ध्यान से समझना, ये देखो लिखा है 139 सबसेक्शन 5, लिखा है कि नहीं लिखा है? लिखा है या नहीं लिखा है? लिखा है। और 139 सबसेक्शन 7 किसकी बात कर रहा है बेटा? कैजुअल, अ, सॉरी, अ, किसकी बात कर रहा है? ये तो subsequent auditor हो गया और ये फर्स्ट auditor हो गया, बराबर है, हाँ या ना? यस। अब यहाँ पे ध्यान समझना है, बोल रहा है साहब अगर गवर्नमेंट कंपनी है, गवर्नमेंट कंट्रोल्ड कंपनी, बोलता है CAG of India shall appoint the auditor, या तो subsequent auditor या तो come on first auditor, and director such audit, direct such auditor the manner in which the accounts of the company. तो बताओ जरा इन दोनों auditor को डायरेक्शन देगा या नहीं देगा? पिक्चर क्लियर हो गया नहीं क्लियर हो गया? यस और नो? यस। और इसके बाद जो भी auditor अपना ऑडिट कर रहा है तो वो अपना रिपोर्ट किसको देगा बेटा? सीएजी को देगा। किसको देगा? Including the direction issued by CAG, yes और नो? एंड द एक्शन, जो भी auditor ने एक्शन लिया है वो भी सीएजी को देगा, बोलो हाँ या ना। और उस एक्शन का इंपैक्ट फाइनेंशियल स्टेटमेंट क्या आया है वो भी सीएजी को देगा, बोलो हाँ कि ना। कहने का मतलब क्या होगा बेटा, समझ में आ गया क्या? सीएजी को पूरी रिपोर्टिंग होगी, यस और नो। और मैंने बताया गवर्नमेंट कंपनी के केस में आरओसी को होगा या सी, अ, किसको होगा बेटा? सीएजी को होगा, सीएजी को हो रहा है, बोलो हाँ या ना। पिक्चर क्लियर है या नहीं क्लियर है एवरीवन? यस। अच्छा, इसके बाद क्या बोला बेटा? Right of CAG to conduct supplementary audit और सप्लीमेंट द ऑडिट रिपोर्ट। अब मेरे को एक बात बताओ, ठीक है, आपने यहाँ पे क्या किया बेटा? कॉपी ऑफ ऑडिट रिपोर्ट किसको सबमिट किया बेटा? जल्दी बोलो फटाफट से। सीएजी को। क्या आरओसी को भी सबमिट करना है क्या बेटा? आरओसी को सबमिट करना है क्या? आरओसी को एनुअल रिपोर्ट कुछ याद आया क्या? एओसी 3 कुछ याद आया क्या?
याद आया? AOC three accounts of books of account, पिछले चैप्टर पे 137, कुछ याद आया क्या? फिर अटक गए यार। याद आया या नहीं याद आया? याद आया हो अगर एक बार जरा थोड़ा सा 137 टच कर लो बेटा। मिला या नहीं मिला? किधर गया? ये रहा। हाँ, अभी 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 क्लिक कर रहा है, ठीक है। क्या बोल रहा है बेटा? किधर गया? हम्म, क्या लिखा है बेटा? एवरी कंपनी लिखा है नहीं लिखा है? फाइनेंशियल स्टेटमेंट विद रजिस्ट्रार देंगे या नहीं देंगे? जल्दी बोलो फटाफट से। AOC 3 पे जो आपने रिपोर्ट सबमिट की थी उसको आप AOC 4 में किसको डालोगे बेटा? ROC को। बोलो हाँ या ना। और अगर आपकी गवर्नमेंट कंपनी तो ये काम आपको करना पड़ेगा और इसके साथ साथ CAG को भी ऑडिट रिपोर्ट अपना देना पड़ेगा। I hope I am clear with this. Picture clear है एवरीवन? किसी को कोई डाउट यहाँ पे? किसी को कोई डाउट नहीं है? पक्का 100% श्योर शॉट? चलो बढ़िया। अब आ जाओ यहाँ पे, क्लिक रहेगा, भूलेगा तो नहीं? यस और नो? यस। अब ये क्या बोलते हैं बेटा देखो, CAG जिस दिन इसको ऑडिट रिपोर्ट मिलेगा, बोलो हाँ या ना, अंडर सबसेक्शन 5 में subsequent auditor का, यस और नो, तो within 60 days from the date of such receipt of audit report क्या कर रहा है बेटा? Conduct a supplementary test of the financial statement. समझ में आया क्या? यस और नो, मतलब एडिशनल टेस्ट वो कर सकता है अगर CAG चाहे तो। बोलो जरा फटाफट से, CAG चाहे तो within 16 days from the receipt of audit report क्या वो चेक करेगा या नहीं करेगा? बोलो जरा फटाफट से। मतलब वो क्या कर रहा है बेटा? Conduct a supplementary audit of the financial statement of the company by such person or persons as he may authorize in this. मतलब यहाँ पे क्या कर रहा है बेटा? CAG CA को अपॉइंट कर रहा है CA की ऑथेंटिसिटी चेक करने के लिए। बोलो हाँ या ना, जो auditor है। यस और नो, यही कर रहा है। ये CAG थोड़ी ना जाएगा ऑडिट करने, हाँ या ना? CAG अपने मेंबर को ही भेजेगा, बोलो हाँ कि ना? समझ में? अरे मैंने, मैंने तुमको बोला, मैंने कहा जाके बेटा इसका मर्डर कर देना, बराबर है, मैंने बोला तुमको ऐसा, ठीक है। अब मैं दूसरे को तुम्हारे पीछे भेज रहा हूं, मैंने कहा जाके देखो किसने किया कि नहीं किया, बोलो हाँ कि ना। तो सीएजी ने, हाँ समझ में आया, अमरीश पुरी बोलता है ना पिक्चर में, ये मैं तुम्हारे माँ बहन को गिरवी रख दिया हूँ इधर, अ, गिरवी रख दिया बोलता हूँ, किडनैप कर लिया हूँ, अब जाके तुम हीरो को बोलते जाके तुम इसका मर्डर करके आओ, बोलता है कि नहीं बोलता है? बोलता है, या ऐसा करके बोलता है कि नहीं बोलता है? फिर एक आदमी को उसके पीछे लगा देता है, जाके देख तू उसने मर्डर किया कि नहीं किया, बोलो हाँ या ना। यही सिस्टम रहता है कि नहीं? तो इसने अमरीश पुरी का सिस्टम अपनाया यहाँ पे। उसने क्या बोला, आगे जाके एक auditor को बोला, स्टैट्यूटरी auditor, जाके तुम ऑडिट करो कंपनी का, बराबर, और अपना रिपोर्ट दो। जब तुम रिपोर्ट दे दोगे तो ठीक दो महीने के अंदर अंदर मैं एक आदमी अपना भेजूंगा, वो जाके फिर ऑडिट करके आएगा, supplementary, not required by law, just as per the requirement of CAG. बोलो हाँ या ना, to check the authenticity of the work of the previous auditor, बराबर है क्या? Statutory auditor. तो उसने बोला जाके एक बार चेक करके आओ कि ये जो स्टैट्यूटरी auditor को मैंने भेजा था बराबर काम करके आया कि नहीं करके आया, यस और नो? यस। तो ये जो है, ये जो सप्लीमेंट्री ऑडिट है बेटा, ध्यान से समझना, ये बाय एक्ट कंप्लायंस नहीं है, बट ये by the requirement of CAG ये कंप्लाई करना। अगर सीएजी को लगा, यही बोल रहा है सीएजी ऑफ इंडिया में डायरेक्ट, अगर डायरेक्ट किया तो ही ये ऑडिट होगा, अदरवाइज इसकी जरूरत नहीं है। बोलो हाँ या ना? पिक्चर क्लियर है या नहीं क्लियर है everyone? Comment upon supplement such audit report. ठीक है भाई, जो भी आपको कमेंट करना है आप ये सप्लीमेंट सच जो भी ऑडिट रिपोर्ट है, सप्लीमेंट ऑडिट रिपोर्ट है, उस पर जो भी कमेंट है वो आप कर सकते हो। Any comments given by the CAG of India upon supplement to the audit report shall be sent by the company to every person entitled to the copies of audited financial statement under section, come on, क्या लिखा है बेटा? 136(1। ये कौन था बेटा? 136 कौन में था बोलो? Members, debenture trustee of debenture holders, yes और no, and other notified members. बोलो हाँ या ना? ये तीन लोग थे कि नहीं थे? फिर भूल गया, ये तुम लोग भूलते बहुत जल्दी हो। बताया था कि नहीं बताया? तीन लोग, यस और नो, एक तो मेंबर, दूसरा trustee of debenture holders and other notified members. इन तीनों को जो भी आपने मैसेज किया है, यस और नो, जो भी आप इंफॉर्मेशन इनको दे रहे हो, तीनों लोगों को चाहिए कि नहीं चाहिए फाइनेंशियल स्टेटमेंट का डेटा? चाहिए। तो बोले साहब जो ये सेंट्रल सीएजी ऑडिट करवा रहे हैं तो इसके में जो भी कमेंट है, ये कमेंट भी आप किनको भेज दो बेटा? मेंबर को, ट्रस्टी ऑफ डिबेंचर होल्डर्स को, अदर नोटिफाइड पर्संस को। बोलो हाँ या ना? और इसे आप कहाँ पे दे सकते हो बेटा? एजीएम में भी दे सकते हो। बोलो हाँ कि ना? पिक्चर क्लियर है एवरीवन? हाँ या ना? यस। फिर आता है बेटा टेस्ट ऑडिट। तो without prejudice to the provision of this chapter, मतलब जो ऑडिट चल रही चलने दो, the CAG of India may in case of any company covered under section, come on क्या लिखा बेटा? 139(5 एंड 139(7, मतलब ये कौन सा हो गया बेटा? 139(5 subsequent auditor जहां पे जा रहा है, और कम ऑन फर्स्ट auditor जहां पे जा रहा है।
बोलो हाँ या ना, यस और नो? यस। मतलब ये कभी भी, मतलब during the life time of the government company ये कभी भी हो सकता है। बोलो हाँ कि ना? क्योंकि फर्स्ट auditor तो एक बार आएगा ना, बट subsequent auditor तो हर साल आता रहेगा। बोलो हाँ कि ना? Picture clear? यस। तो if he considers necessary again, तो टेस्ट ऑडिट और ये जो सप्लीमेंट्री ऑडिट चल रहा है ये बेटा किसके हिसाब से चल रहा है? सीएजी के हिसाब से। कंपनीज एक्ट नहीं बोल रहा है कि ये करना ही है, ये बोल रहा है अगर सीएजी को लगता है तो करेगा, नहीं लगता है तो कोई जरूरत नहीं है। बोलो हाँ या ना? तो conduct test audit to be conducted in the accounts of such company and provisions of section 19A of the CAG act shall apply to the report. कोई बात नहीं, सीएजी एक्ट है, अपने को लगाने की जरूरत नहीं, क्योंकि पढ़ने की जरूरत नहीं तो डिटेल में जाने की जरूरत नहीं है। I hope I am clear और नॉट क्लियर, बोलो जरा फटाफट से। पिक्चर क्लियर है एवरीवन? एवरीवन मतलब एवरीवन। तो यस, तो यहाँ पे जो मैं बात कर रहा था कि जब भी ये subsequent auditor अपॉइंट कर रहा है तो यहाँ पे 5 6 7 इंपॉर्टेंट है या नहीं बेटा? 5 क्या बोला बेटा? डायरेक्शन ले लेना, यस और नो। देन 6 क्या बोल रहा था बेटा? जल्दी बोलो फटाफट से, इन्फॉर्म कर देना मेंबर्स को, बराबर है क्या? और 7 क्या बोला है? टेस्ट ऑडिट कर देना अगर लगता है, किसको बेटा? सीएजी को। बोलो हाँ कि ना? Picture clear everyone. तो ये स्लाइड समझ में आया क्या ऑडिट का? यस कम ऑन। तो हमने क्या क्या कवर किया बेटा यहाँ पे देखो, 141 कवर किया, क्वालिफिकेशन होना चाहिए, बोलो हाँ या ना। 143 पावर्स सारे होने चाहिए एंड 5 6 7 स्पेसिफिकली होना चाहिए। फिर 139 7 मतलब फर्स्ट auditor, 139 5 मतलब subsequent auditor, यस और नो। 5 6 7 कवर कर दिया, direction of CAG, yes और नो। इसके बाद हमने क्या कवर किया बेटा? 139 8 that is filling casual vacancy. मतलब हमने अभी तक क्या क्या कवर कर दिया बेटा इसमें, अगर आप देखोगे समरी आप देखोगे, फर्स्ट कवर हो गया, हाँ या ना। Auditor बाय रोटेशन पेंडिंग है, बोलो हाँ या ना। यस, तो 2 3 4 पेंडिंग है, कोई दिक्कत नहीं, पेंडिंग रहने दो। 5 हो गया, 6 हो गया, 7 हो गया, 8 हो गया, बोलो हाँ या ना। 9 और 10 इसके साथ चलेगा, किसके साथ बेटा? 9 10 2 3 4 के साथ चलेगा, डोंट वरी अबाउट दैट। तो जब रोटेशन होगा तो रीअपॉइंटमेंट की भी बात होगी, बोलो हाँ या ना। Yes. And then appointment of auditors by audit committee. आ जाओ जरा फटाफट से देख लो। वैसे ऑडिट कमिटी हमने बात कर ली थी कि नहीं की थी? ऑडिट कमिटी, ऑडिट कमिटी कब आता है बेटा? जल्दी बोलो फटाफट से। बड़ी कंपनीज में आएगा, बताया था ना, बड़ी कंपनीज में। हाँ, उसकी लिमिट थी, कितनी लिमिट थी बेटा? जल्दी बोलो फटाफट से, कितनी लिमिट थी?
नहीं ध्यान है, चलो मेरे को भी ध्यान है, मैं बता देता हूँ। यस, यहाँ पे ऑडिट कमेटी के लिए कितनी लिमिट थी बेटा? Paid up share capital 10 crore और मोर, यस और नो? और टर्नओवर कितना है बेटा? 100 करोड़ और मोर, एंड पब्लिक बोरोइंग कितना है बेटा? 50 करोड़ और मोर। पढ़ाया था, हाँ या ना? और ऑडिट कमेटी कब लग रही है बेटा? 139(11 में। कब लग रही है बेटा? जल्दी बोलो फटाफट से, 139(11 में। ओके, तो where a company is required to constitute an audit committee under section 177। तो ये बेसिकली जो है मैंने यहाँ पे 177 के जो है कुछ क्रक्स यहाँ पे दिए हुए हैं। I hope I am clear और नॉट क्लियर। प्राइवेट कंपनी को कभी भी नहीं लगेगा और पब्लिक कंपनी को अगर लगेगा तो कौन से किसको लगेगा बेटा? या तो लिस्टेड पब्लिक कंपनी हो, बोलो हाँ या ना, और या तो अनलिस्टेड पब्लिक कंपनी हो जिसका पेड अप शेयर कैपिटल 10 करोड़ या उससे ज्यादा हो, टर्नओवर 100 करोड़ या उससे ज्यादा हो और बोरोइंग जो है 50 करोड़ या उससे ज्यादा हो, बोलो हाँ या ना। यस, तो हमारा बेसिकली 139 पूरा ऑलमोस्ट कंप्लीट हो गया है, सिर्फ एक कॉन्सेप्ट अब बचा हुआ है, that is called as what, come on, rotational auditor and reappointment of retiring auditor. I hope I am clear with this. Yes, 140 अभी हमने कवर किया है, नहीं किया है। 141 कवर कर लिया, हाँ सर 141 कवर कर लिया। 142 नहीं कवर किया, 143 कवर कर लिया, आज पूरा कवर कर लिया, बोलो हाँ या ना, सिर्फ इतना बाकी है अब। हाँ, 4 5 6 हो गया है, बोलो टेस्ट ऑडिट 5 6 7 हो गया, 4 तक हमने पहले ही कवर कर लिया था। I hope I am clear everyone. बहुत बढ़िया बेटा, बहुत बढ़िया। 144 भी कवर हो गया, बोलो हाँ या ना, सिर्फ इतना बचा हुआ है। समझ में आया एवरीवन? तो ये तो बहुत छोटे-छोटे, कोई दिक्कत नहीं है, ये ऑलमोस्ट कंप्लीट ही हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। मेन अपना कितना बचा है बेटा, एक तो रेम्यूनरेशन और दूसरा 140 रिमूवल रेजिग्नेशन। तो ये रिमूवल रेजिग्नेशन इजी है, कोई दिक्कत नहीं है। तो ऑलमोस्ट हमने मैक्सिमम पार्ट कवर कर लिया है, यस और नो? यस। सिर्फ अब अपॉइंटमेंट में एक पॉइंट कवर है, कौन सा बेटा? Number 1 rotational auditor and number 3 come on reappointment of retiring auditors. I hope I am clear. बाकी सारी चीजें हमने जो है यहाँ पे आपकी टच कर दी है, कंप्लीट कर दिया है। तो आप एक बार अपना ICAI मॉड्यूल कवर कर लीजिएगा, सारी चीजें क्लियर हो जाएगी बेटा। बोलो जरा फटाफट, पिक्चर क्लियर एवरीवन? किसी को कोई डाउट है? मैं, मैं डाल ही रहा हूँ बेटा, डाल रहा हूँ। आप देखो एनएफआरए वगैरह आ गया है आपका, ठीक है? तो एक या दो दिन में सारी रिकॉर्डिंग। कौन सा आया था? 135 आया था। अभी आप देखो एनएफआरए भी आ गया है, एनएफआरए भी मैंने डाल दिया है, अब देख लो, आज सुबह ही डाला है मैंने। आज की मिस हुई, कोई बात नहीं बेटा, एक या दो दिन में ये भी आ जाएंगे आपके पास, डोंट वरी अबाउट दैट, ठीक है? जैसे ही हमारा कंप्लीट होगा हम फेमा के लिए स्टार्ट रेडी रहना बेटा, ठीक है? तो एक और आई थिंक वो कंपनी इनकॉर्पोरेटेड आउटसाइड इंडिया, इसके बाद हम स्टार्ट कर देंगे फेमा को। क्लियर? चलिए ठीक है।
किसको? नहीं यार, एक दो दिन, एक दो दिन नहीं लगेगा ना, बट चार पांच वीडियोज एक साथ नहीं डाल सकता हूँ, दो दो तीन तीन ही जाएंगे, ठीक है। तो इसलिए, और सीक्वेंस में जा रहा है ना, इसलिए मैं बोल रहा हूँ एक दो दिन लग सकता है, ठीक है। क्योंकि अ, जो अभी हमने कहाँ तक डाला हुआ है बेटा, आई थिंक 135 तक हो गया है ना सी एस आर, बराबर है ना, कहाँ तक हो गया है ना? हाँ, तो वही एक दो दिन लग जाएगा। तो क-, आज, आज मैंने 132 डाल दिया है, बराबर है। इसके आगे की कुछ रहेंगे एंड देन आ जाएगा। कल, कल या आज या कल तक में आ जाएगा, आज या कल तक में आ जाएगा, डोंट वरी अबाउट दैट, ठीक है बेटा। डिम्पल आज मैं डाल दूंगा, तो टेंशन मत ले, ठीक है, डाल दूंगा मैं। हाँ क्या बोल रहे बेटा, पीडीएफ ना, पीडीएफ मैं अब भी शेयर कर रहा हूँ आपको, नो वरी, ठीक है बेटा। चलो ओके, हाँ जी, हाँ फेमस स्टार्ट करने वाले हैं हम, वही तो बोला, कंपनी इनकॉर्पोरेटेड खत्म करने के बाद फेमस स्टार्ट करेंगे, वही तो बोला मैंने, ठीक है। हाँ चलिए, thank you so much everyone, God bless you, thank you. हाँ अरे Dimple happy birthday, wish you very happy birthday. मैंने मैसेज कर दिया था, आप अवेलेब-, अवेलेबल है, I am so sorry, I am so sorry, ठीक है। खूब तरक्की करिए, खूब बढ़िए, खूब अच्छा कमाई करिए, पैसा कमाइए, अमीर बनिए, है ना। भगवान आपको, अ, ज़िंदगी की सारी मनोकामनाएं, आप अच्छी मनोकामनाएं जो भी हों आपकी पूरी करें, ठीक है। और इसी तरीके से आप अपना सतत प्रयास अभ्यास करते रहिए और दीर्घजीवी बनिए, ठीक है। चलिए, खुश रहिए, खुश रहिए। चलिए ठीक है, thank you so much everyone, God bless you, thank you.